Hello everyone and welcome to my channel, this is M Rohi. आज हम लोग डेली करंट अफेयर्स के सेवन इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को डिस्कस करेंगे, ठीक है। उससे पहले हम लोग टॉपिक को देख लेते हैं, किस किस टॉपिक पे मैंने एमसीक्यूज बनाया है, ठीक है। सबसे पहला जो क्वेश्चन होगा वो होगा हैवी मेटल पर, ठीक है। उसके बाद ओरुनोदोई स्कीम, ठीक है, वर्ल्ड ईयर क्वालिटी रिपोर्ट, ठीक है, क्रोतालारिया लेमलीफॉर्म में, ठीक है। उसके बाद Mullaperiyar dam, Nagarhole national park, उसके बाद नेक्स्ट बनेंगे, लास्ट में हम लोग डिस्कस करेंगे कथकली, ठीक है। तो चलिए आज का पहला क्वेश्चन को हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। Which of the following is are wrongly matched, निम्न में से कौन कौन सा गलत मिलन है, ठीक है। इधर मेटल दिया हुआ है और इधर डिजीज दिया हुआ है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए कह रहा है मरकरी से मिनी माता डिजीज होता है, बी कहता है नाइट्रेट से ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है, ऑप्शन सी कहता है कैडमियम से इटाई इटाई होता है, ठीक है। डी कहता है आर्सेनिक से ब्लैक फुट डिजीज होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ई कहता है लेड से एनीमिया होता है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा option number four is correct, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जितना भी ऑप्शन दिया गया है टोटल क्या है, करेक्ट ऑप्शन है, ठीक है। यानी, अ, मरकरी से मिनीमाता होता है, नाइट्रेट से ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है, कैडमियम से इटा, इटाई इटाई होता है, आर्सेनिक से ब्लैक फुट डिजीज होता है और लेड से अनेमिया होता है, ठीक है। तो यहाँ पे टोटल मैंने मैच करके दिया है ताकि आप इसे आसानी से याद कर सकते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट, अ, क्वेश्चन है ये, ठीक है, बहुत बार एग्जाम में पूछा। Question number two, Nagarhole national park known as Rajiv Gandhi national park is located in. Nagarhole national park जिसे राजीव गांधी नेशनल पार्क के नाम से भी जाना जाता है, निम्न में से कहाँ स्थित है, ठीक है। इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, Western Ghat में है, ठीक है। इसका जो एस्टेब्लिशमेंट हुआ था, ठीक है, किसका, नागरहोल नेशनल पार्क का सबसे पहले तो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के तौर पर हुआ था 1955 में, ठीक है। फिर से अपग्रेड किया गया नेशनल पार्क के रूप में, ठीक है, 1999 में, ठीक है। ये, अ, thirty seventh tiger reserve under project tiger in 1999 में बना था, ठीक है। और ये जो पार्क है नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व का एक हिस्सा है, ठीक है। इसी के बीच से एक नदी बहती है, नागरहोल रिवर, ठीक है।
इसमें जो फ्लोरा पाया जाता है, फ्लोरा मतलब कि पेड़ पौधा वगैरह, ठीक है, इसमें मॉइस्ट डिसीडियस फॉरेस्ट पाया जाता है, जैसे टीक हो गया, ठीक है। उसके बाद फाउना की बात करें, एशियन एलिफेंट पाया जाता है, चीता पाया जाता है, लेपर्ड पाया जाता है, ये सब यहाँ पे।
क्वेश्चन नंबर थ्री पाया जाता है।
Kathakali is related to which of the following state? Kathakali निम्न में से किस राज्य से संबंधित है? ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, Kerala से संबंधित है। ठीक है, रिसेंटली क्या हुआ, जो कथकली एक्टर है गुरु, गुरु चेमन चर, कुन्ही रमन, ठीक है, इसके हाल ही में जो है मृत्यु हो गई है 105 साल के एज में। ठीक है, इसीलिए कथकली जो डांस है ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है। ठीक है, ये Kathakali is one among the eight classical dance of India. ठीक है, जो आठ क्लासिकल डांस इंडिया में उसमें से एक कथकली है। ठीक है, question number four, the scheme Orunodoi is related to which of the following states? Orunodoi योजना किस राज्य से संबंधित है? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, Assam. ठीक है, असम में अभी इलेक्शन होने वाला है, ठीक है, इसलिए ये स्कीम बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है। ये स्कीम में जो है असम में जो हसिया पर रहने वाली महिला है उनको जो है 830 रुपया, ठीक है, उसको सीधे इसके खाते में ट्रांसफ़र किया जाता है। ठीक है, मदद के तौर पर उसको दिया जाता है। ठीक है, question number five, world most polluted capital according to I Q Air. ठीक है, world air quality report is, I Q Air ने वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट जारी किया। इसके अनुसार दुनिया का सबसे प्रदूषित राजधानी है। ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा option number D is correct, New Delhi. ठीक है, हाल ही में आई क्यू एयर ने रिपोर्ट जारी किया है। ठीक है, इसमें जो दुनिया का सबसे पॉल्यूटेड प्रदूषित जो शहर है, राजधानी है, वो है आपका न्यू दिल्ली। ठीक है, और देश की बात करें तो देश में सबसे ज़्यादा जो पॉल्यूटेड देश है वो आपका बांग्लादेश है, और दूसरा में पाकिस्तान है, और इंडिया क्या है, थर्ड पोजीशन पर है। ठीक है, फर्स्ट में आपका कौन है, बांग्लादेश। ठीक है, टू में पाक आपका हो गया, और थ्री में आपका क्या है, इंडिया है। ठीक है, question number six, Mullaperiyar dam is a source of dispute between which of the following state? Mullaperiyar बांध किस दो राज्य के बीच तकरार का विषय है? ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा option number B is correct, Tamil Nadu and Kerala. ठीक है, ये फुल्ली तौर पर जो है मुल्ला पेरियार डैम केरल में है। ठीक है, लेकिन इसका जो मैनेजमेंट होता है, ठीक है, देखभाल, ये सारा तमिलनाडु करता है।
क्वेश्चन नंबर सेवन
What is Crotalaria lamelliform?
क्रोटालारिया लैमलीफॉर्म क्या है? ठीक है, एक बैक्टीरिया है, एक्वेटिक एनिमल है, वायरस है, प्लांट है, क्या है? ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा option number D is correct, ये एक प्लांट है।
दोस्तों, आप तमाम लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको इस लेक्चर से, इस वीडियो से कोई भी बेनिफिट होता है तो आप इसे सब्सक्राइब करें एंड अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करें।
ठीक है,
Thanks for watching.
Welcome to my channel, this is M Rohi. आज हम लोग डेली करंट अफेयर्स के फाइव इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को डिस्कस करेंगे। ठीक है, हम लोग किस किस टॉपिक पर आज क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे उसके बारे में हम लोग पहले डिस्कस कर लेते हैं। ठीक है, प्रोजेक्ट रिहैब के बारे में मैंने एक क्वेश्चन बनाया है। ठीक है, द ट्यूरिंग स्कीम के बारे में एक क्वेश्चन बनाया है। ठीक है, large arms exporter and importer country के बारे में मैंने एक एमसीक्यूज बनाया है। ठीक है, उसके बाद जो ग्रेट इंडियन बास्टर्ड है इसके बारे में एक एमसीक्यू बनाया है। ठीक है, फॉरेक्स रिजर्व के बारे में एक एमसीक्यू बनाया है। ठीक है, तो चलिए आज का पहला क्वेश्चन को हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, recently seen in the news project rehab is related to which of the following. हाल ही में न्यूज़ में रहा प्रोजेक्ट रिहैब निम्न में से किससे संबंधित है? ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, that is elephant human conflict से रिलेटेड है। ठीक है, ये के वी आई सी के द्वारा लॉन्च किया गया। इसका फुल फॉर्म होता है Khadi and village industries commission. ठीक है, इसके द्वारा इसे लॉन्च किया गया है। किस लिए लॉन्च किया गया है? कॉन्फ्लिक्ट की वजह से बहुत सारे हाथियों को ह्यूमन के द्वारा मार दिया जाता है। इस कॉन्फ्लिक्ट को दूर करने के लिए इस रिहैब प्रोजेक्ट को लाया गया है। इसका फुल फॉर्म क्या होता है? आर से हो जाएगा आपका रिड्यूसिंग, ई से हो जाएगा एलिफेंट, एच से हो जाएगा ह्यूमन, ए से हो जाएगा अटैक और बी से हो जाएगा आपका यूजिंग बीज। ठीक है, ये जो बीज है that means आपका मधुमक्खियाँ है। ठीक है, मधुमक्खियों से जो है हाथी बहुत डरता है। ठीक है, तो इसी के द्वारा जो है उसको डराया जाएगा ताकि वो जो है जिधर आदमी रहता है, ठीक है, उधर वो ना जाए। ठीक है, वो जंगल में ही रहे। इससे क्या होगा, मानव और जो हाथी का कॉन्फ्लिक्ट है वो कम होगा। ठीक है, इसीलिए इस प्रोजेक्ट को लाया गया है। ठीक है, question number two, Turing scheme किससे संबंधित है? ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, UK student to study abroad. ठीक है, यानी ये जो है यूके का एक प्रोजेक्ट है। ठीक है, ठीक है, ये प्रोजेक्ट लाया गया है ताकि जो है जो
यूके के स्टूडेंट है वो अब्रोड जाके पढ़ सके, इंडिया भी आ सके, ठीक है, अदर कंट्री भी जा सके, उसके लिए इस प्रोजेक्ट को लाया गया है, ठीक है। The schemes enable schools, college and university to UK to apply for government funding to allows student to study and work across the globe.
Question number three.
ठीक है, Great Indian bustard under IUCN red list is, great Indian bustard को आईयूसीएन रेड लिस्ट के किस कैटेगरी में रखा गया है? ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, critically endanger में है। ठीक है, सुप्रीम कोर्ट ने कहा है अभी जो है गवर्नमेंट को कि इसके प्रति हमें एक्शन लेना चाहिए, क्योंकि पावर लाइंस की वजह से बहुत सारे जो है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड की मृत्यु हो रही है। ठीक है, हमें इसको जो है बचाने की कोशिश करनी होगी। ठीक है, तो ये जो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है ये राजस्थान का क्या है, ये स्टेट बर्ड है। ठीक है, 72 में, ठीक है, इसमें शेड्यूल वन में रखा गया है और जो साइट है उसमें अपेंडिक्स वन में रखा गया है। Which of the following country is large arms importer in the world? निम्न में से दुनिया में सबसे बड़ा आर्म्स इंपोर्टर कंट्री कौन है? इंपोर्टर मतलब होता है आयात करने वाला देश, ठीक है, और एक्सपोर्टर मतलब निर्यात करने वाला देश, ठीक है। तो आर्म्स जो इंपोर्टर है सबसे बड़ा दुनिया में अभी, ठीक है, तो ये अभी सऊदी अरब है, ठीक है, और हमारा जो कंट्री है इंडिया है वो सेकंड पोजीशन पर है, ठीक है, सेकंड पोजीशन पर इंडिया है, ठीक है। ये जो रिपोर्ट आई है, ठीक है, किसके द्वारा रिपोर्ट दी गई है? ये सिप्री के द्वारा, ठीक है, S I P R I, SIPRI, ठीक है। इसका फुल फॉर्म क्या होता है? स्टॉकहोम इंटरनेशनल, ठीक है, पीस रिसर्च इंस्टीट्यूट, ठीक है, इसके द्वारा रिपोर्ट जारी किया गया, ठीक है। इसमें दुनिया का सबसे बड़ा जो इंपोर्टर कंट्री है वो है आपका सऊदी अरबिया, और दुनिया का सबसे बड़ा जो एक्सपोर्टर कंट्री है वो है आपका यूएसए, ठीक है। इस चीज़ को आप याद रखें।
Question number five
Bharat got position in forex reserve in the world, दुनिया में भारत को फॉरेक्स रिजर्व में कौन सा स्थान मिला है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number four is correct, that is अभी हमारा जो देश है भारत वो फोर्थ पोजीशन पर है, ठीक है। पहले फोर्थ पोजीशन पर रसिया था, अभी रसिया को जो है हटा दिया गया, अभी इंडिया जो है हमारा फोर्थ पोजीशन पर पहुंच चुका है, ठीक है। चाइना के पास सबसे ज़्यादा फॉरेक्स रिजर्व है दुनिया का, यानी नंबर वन पर कौन है अभी? चाइना है आपका, ठीक है।
चाइना है, उसके बाद जापान है, ती, तीसरा पोजीशन पर स्विट्जरलैंड है, उसके बाद इंडिया है, ठीक है। इस चीज़ को आप याद रखिएगा। फॉरेक्स रिजर्व में कौन कौन सी चीज़ आती है देख लेते हैं हम लोग। उसमें आता है जैसे आपका फॉरेन करेंसी असेट, ठीक है, स्वर्ण भंडार, ठीक है, गोल्ड रिजर्व यानी S D R, special drawing rights, ठीक है, I am F के पास reserve. Hello and welcome to my channel, this is M Rohi. आज हम लोग डेली करंट अफेयर्स की फाइव इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को डिस्कस करेंगे। आज का पहला क्वेश्चन है, recently seen in the news Bhadar dam located in. News में रहा भादर डैम कहाँ स्थित है? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, Gujarat के सौराष्ट्र में स्थित है, ठीक है। कौन सी नदी पर यह डैम बना हुआ है? ये भादर रिवर पर बना हुआ है, ठीक है। सेकंड लार्जेस्ट डैम है गुजरात का, ठीक है। ये न्यूज़ में क्यों है? ठीक है, recently dam safety organisation of central water commission recommendation दिया है कि जो डैम है, डैम का जो फ्लड गेट्स है वो बुरी तरह से डैमेज हो चुका है, ठीक है, इसीलिए इसका रिप्लेसमेंट किया जाना चाहिए, ठीक है, इसीलिए ये न्यूज़ में रहा। Question number two, arrange Indian states which are sharing their borders with Myanmar according to length. Bharat के राज्यों का म्यांमार से बॉर्डर शेयरिंग का डिस्टेंस के अनुसार अरेंज करें। इसका आंसर आप जो है एलिमिनेशन मेथड से निकाल सकते हैं, ठीक है। अगर आपको एक या दो राज्य का मालूम है कि सबसे ज़्यादा बॉर्डर शेयर कौन करता है तो आप आसानी से निकाल सकते हैं, ठीक है। हमें मालूम है कि सबसे ज़्यादा जो बॉर्डर शेयर करता है म्यांमार के साथ वो करता है अरुणाचल प्रदेश, ठीक है, और सेकंड करता है मिजोरम। अगर आपको सिर्फ ये दोनों मालूम है तो आप आसानी से आंसर निकाल सकते हैं एलिमिनेशन मेथड से। कैसे? ठीक है, अगर ए सबसे ज़्यादा करता है तो आपका डी नहीं हो सकता है, उसके बाद अगर बी है तो आपका आ, दो भी नहीं हो सकता है, तीन भी नहीं हो सकता है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? ऑटोमेटिकली वन आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। आप एलिमिनेशन मेथड से आसानी से निकाल सकते हैं, ठीक है। अभी सबसे ज़्यादा जो है अरुणाचल प्रदेश कितना बॉर्डर शेयर करता है, ठीक है, ये करता है आपका 520 किलोमीटर, ठीक है, 520 किलोमीटर करता है। मिजोरम आपका करता है, ठीक है, 510 किलोमीटर, ठीक है। मणिपुर करता है तीन सौ अंठानवे किलोमीटर, ठीक है, किलोमीटर। उसके बाद जो नागालैंड है वो करता है आपका, नागालैंड आपका करता है 215 किलोमीटर, ठीक है। यहाँ पर आप इसे एक वर्ड में याद रख सकते हैं, ठीक है, ए M I M A N, ठीक है, क्या हो जाएगा? अमीमन। अमीमन से आप इसको आसानी से याद रख सकते हैं। ए से अरुणाचल प्रदेश सबसे ज़्यादा बॉर्डर शेयर करता है, एम आई से मिजोरम, ठीक है, उसके बाद, अ, सेकंड पोजीशन पर है, और मणिपुर थर्ड पोजीशन पर है, और नागालैंड फोर्थ पोजीशन पर है, ठीक है। तो आप इससे आसानी से, अ, सिस्टमेटिक वे में याद रख सकते हैं अमीमन, ठीक है। The question number 3, the theme of the world consumer rights day is, विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस की थीम क्या है? ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा option number B is correct, tackling plastic pollution, ठीक है। ये डे 15 मार्च को हर साल मनाया जाता है, ठीक है, 15 मार्च को मनाया जाता है हर साल, ठीक है। इस बार की थीम क्या थी? टैकलिंग प्लास्टिक पॉल्यूशन, ठीक है। क्यों मनाया जाता है? तो जागरूकता बढ़ाने के लिए इसे हर साल मनाया जाता है। Question number 4, Umred Pauni Karhandla wildlife sanctuary is located in. Umred Pauni Karhandla वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, Maharashtra में, ठीक है। यह चर्चा में है क्योंकि यहाँ पे एक सूर्य नामक जो बाघ है एक बच्चा को मार डाला है, इसलिए ये न्यूज़ में है। Question number 5, best new artist Grammy award 2021 is given to. Grammy award 2021 में बेस्ट न्यू आर्टिस्ट का अवार्ड किसे दिया गया? ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा option number D is correct, ठीक है। ये 63वां ग्रैमी अवार्ड है, ठीक है। इस बार जो है लॉस एंजल, अ, कॉन्फ्रेंस सेंटर में किया गया। कहाँ पे है ये? ये आपका कैलिफोर्निया यूएसए में है, यहाँ पे आयोजित किया। Hello and welcome to my channel, this is M Rohi. आज हम लोग डेली करंट अफेयर्स के 6 इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को डिस्कस करेंगे। आज का पहला क्वेश्चन है, European Parliament has declared dash as L G B T I Q freedom zone. किसे यूरोपियन पार्लियामेंट ने L G B T I Q freedom zone घोषित किया? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, European Union, ठीक है। यूरोपियन पार्लियामेंट ने यूरोपियन यूनियन को L G B T I Q freedom zone घोषित किया है। अब ये इसका फुल फॉर्म क्या होता है उसके बारे में हम लोग जान लेते हैं। एल से आपका हो जाएगा लेस्बियन, ठीक है, जी से हो जाएगा गे, बी से हो जाएगा बाइसेक्सुअल, टी से हो गया ट्रांस, ठीक है, और आई से हो जाएगा आपका इंटरसेक्स, और क्यू से हो जाएगा क्वेर, ठीक है। इसका ये फुल फॉर्म है। यानी यहाँ पे सेम सेक्स को अलाउड किया गया है, ठीक है, ये यहाँ पे, अ, इलीगल नहीं है, लीगल है, ठीक है। यहाँ की मेजॉरिटी कंट्री जो है इस चीज़ को, अ, अलाउड करता है, ठीक है।
पोलैंड द्वारा देश में बनाई जा रही L G B T I Q, ideology, ठीक है, फ्री जोन के खिलाफ प्रतिक्रिया के रूप में यूरोपियन संसद ने ऐसा किया है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू, Mera ration mobile app launch by, Mera ration mobile app किसके द्वारा लॉन्च किया गया? ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा option number B is correct, ministry of consumer affairs, मतलब उपभोक्ता मामले, खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण मंत्रालय, ठीक है। इसका काम क्या होगा? यह राशन कार्ड होल्डर्स के लिए लाभकारी है। इससे नज़दीक में जो दुकान होगी, शॉप होगी, उसके बारे में ये पता कर सकता है और उसे उचित मूल्य पर वहाँ पे सामान मिल सकता है, ठीक है। Question number three, which of the following Indian states does not touch the Myanmar border? निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय राज्य म्यांमार के बॉर्डर से टच नहीं करता है? इसका आंसर हो जाएगा option number D is correct, Tripura, ठीक है। यानी त्रिपुरा म्यांमार के बॉर्डर से बॉर्डर शेयर नहीं करता है, ठीक है। भारत का चार राज्य म्यांमार के बॉर्डर से बॉर्डर शेयर करता है। कौन कौन सा राज्य है? एक आपका हो जाएगा मणिपुर, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश और नागालैंड, ठीक है। यानी आप इसको ऐसे याद रख सकते हैं, A N M M I, ठीक है, अम्मी, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, ठीक है। इस तरह से आप इसको आसानी से याद रख सकते हैं, क्योंकि अभी म्यांमार में कू की शासन है। Question number four, who organise Quad first leaders summit? Quad की फर्स्ट लीडर्स समिट किसके द्वारा आयोजित किया गया? इसका आंसर हो जाएगा option number B is correct, that is USA के द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया, ठीक है। क्वाड को मिनी नाटो भी कहा जाता है, ठीक है। अब क्वाड कंट्री को ऐसे याद रख सकते हैं, इसमें चार कंट्री है, ठीक है। पहला आपका जापान हो गया, ठीक है, उसके बाद ऑस्ट्रेलिया हो गया, ठीक है, आई से इंडिया हो गया, ठीक है, और यूएस, यानी जय अस आप पढ़ सकते हैं इसको, जय अस, ठीक है, यानी जापान, ऑस्ट्रेलिया, इंडिया, यूएस, चार कंट्री है इसमें, ठीक है। इससे पहले भी हम लोगों ने इस पर एक, अ, क्वेश्चन बनाया था, ठीक है, आज भी एक क्वेश्चन बनाया।
क्वेश्चन नंबर five.
Who become the first Indian fencer to qualify for the Olympic? Olympic में क्वालिफाई करने वाली भारत की प्रथम फेंसर कौन बनी? ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा option number B is correct, that is Bhavani Devi, ठीक है। ये गेम है, fencing game is a game in which is Played between two players, दो प्लेयर के बीच ये खेला जाता है, ठीक है। दोनों को क्या कहा जाता है? फेंसर कहा जाता है, ठीक है। ये दो तलवार, दोनों के पास दो तलवार होते हैं, ठीक है। तलवार के, तलवार से ही खेला जाता है ये गेम। एक दूसरे को तलवार से अटैक करता है अपोनेंट को, और जो कोई तलवार से उसको छू देता है तो उसको क्या मिल जाता है?
Question number six, Pench
पॉइंट मिलता है। Tiger Reserve is in, Pench Tiger Reserve कहाँ स्थित है? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, Madhya Pradesh में, ठीक है। अभी अभी इसमें एक टाइगर को जो पकड़ा गया था उसको इस टाइगर रिजर्व में रखा गया है, ठीक है, इसलिए ये न्यूज़ में है। ये मध्य प्रदेश में है, ठीक है। इसका जो नाम रखा गया है पेंच टाइगर रिजर्व का, एक नदी के नाम पर रखा गया है, पेंच रिवर, ठीक है। इसके बीचों बीच फ्लो करती है, ठीक है, नॉर्थ टू साउथ फ्लो करती है ये नदी, ठीक है। इट इज़ डिक्लेयर्ड सेंचुरी, 1965 में इसे सेंचुरी डिक्लेयर किया गया था। कितना में? 1965 में सेंचुरी इसे डिक्लेयर किया गया था, ठीक है। उसके बाद आ जाइए उन्नीस सौ पचहत्तर, उन्नीस सौ पचहत्तर में इसे क्या क्या घोषित किया गया? इसे एक नेशनल पार्क का स्टेटस दिया गया, ठीक है। उसके बाद उन्नीस सौ बिरानवे में इसे क्या दिया गया? टाइगर रिजर्व, रिजर्व का स्टेटस दिया गया।
to my channel, this is M Rohi. आज हम लोग डेली करंट अफेयर्स के फाइव इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को डिस्कस करेंगे। ये एमसीक्यूज आपके आने वाली एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। तो लेक्चर को मिस मत कीजिए। आज का जो पहला क्वेश्चन है, who is appointed the chairman of Stop TB Partnership Board? किनको स्टॉप टीबी पार्टनरशिप बोर्ड के अध्यक्ष नियुक्त किया गया, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, doctor Harshvardhan को नियुक्त किया गया है, ठीक है। ये कौन है? ये केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री है, union minister for health and family welfare है, ठीक है। इनको तीन साल के लिए, कितने साल के लिए? तीन साल के लिए अपॉइंट किया गया है, ठीक है, थ्री इयर्स। ये जो टीबी पार्टनरशिप बोर्ड है, स्टॉप टीबी पार्टनरशिप बोर्ड, ये 2000 को शुरू हुआ था, इसका जो है एस्टेब्लिशमेंट किया गया था, ठीक है। 1500 पार्टनर ऑर्गेनाइजेशन इंटरनेशनल, ठीक है, गवर्नमेंटल, नॉन गवर्नमेंटल, क्या है इसमें पार्टीज हैं, ठीक है, मिलके एक ग्रुप है ये, ठीक है।
इनका काम क्या है, ये दुनिया भर में क्या करता है, टीबी का अभियान चलाता है, ठीक है। इनका जो विजन है टीबी मुक्त विश्व, विश्व को टीबी से मुक्त करना इसका एम है, ठीक है। उन लोगों में अवेयरनेस बिल्ड करता है, ठीक है, फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करता है, ठीक है, और स्ट्रेटजीज वगैरह बनाता है कि कैसे हमको टीबी से लड़ना है, टीबी को हराना है, ठीक है। इंडिया में जो इसका एम है टीबी को समाप्त करने का, इराडिकेट करने का, वो है 2025 तक टीबी को, अ, इराडिकेट करने की बात कही गई है, ठीक है। Question number 2, World Energy Transition Outlook report is released by. World Energy Transition Outlook report किसके द्वारा जारी किया जाता है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, International Renewable Energy Agency. Question number 3, which of the following state of India became the first state to implement ethanol promotion policy?
ठीक है।
निम्न राज्यों में से कौन सा राज्य एथेनॉल प्रमोशन पॉलिसी को लागू करने वाला भारत का पहला राज्य बना? इसका आंसर हो जाएगा option number D is correct, Bihar. अभी जो बिहार की कैबिनेट इसे मंजूरी प्रदान किया है, ठीक है। इसमें क्या होगा, जैसे गन्ना है, ठीक है, मक्का है, टूटे हुए चावल और सड़े हुए, हैं, अनाज से एथेनॉल का उत्पादन करेगा, ठीक है। Question number 4, e Sanjeevani mission is started by which of the following? E Sanjeevani mission निम्न में से किसके द्वारा शुरू किया गया, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, Ministry of Health and Family Welfare, ठीक है, इनके द्वारा ये शुरू किया गया। 31 जो हमारे, आ, स्टेट है, ठीक है, स्टेट प्लस यूनियन टेरिटरी में चलाया जाएगा, ठीक है।
Question number
Amicus curiae is a, amicus curiae है, इसका आंसर हो जाएगा option number C is correct, that is friend of court, ठीक है। ये किसी केस से रिलेटेड नहीं होता है, ये कोर्ट को एडवाइस करता है और कोर्ट को हेल्प करता है उसके कामकाज में, ठीक है। इसे, अ, फ्रेंड ऑफ द कोर्ट भी कहा जाता है, ठीक है, फ्रेंड एट द कोर्ट कहा जाता है या फ्रेंड इन द कोर्ट कहा जाता है या adviser to the Amrohi.
this is
आज हम लोग डेली करंट अफेयर्स के 5 इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को डिस्कस करेंगे जो आपके आने वाली कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। आज का पहला क्वेश्चन है, which of the following statements is are correct about national plan for conservation of aquatic ecosystem, ठीक है, एनपीसीए।
ऑप्शन नंबर ए कहता है it is a centrally sponsored scheme. B कहता है the N P C A is a conservation programme for both wetlands and lakes, ठीक है, ये जो है, अ, वेटलैंड्स और लेक्स दोनों के लिए कंज-, अ, कंजर्वेशन प्रोग्राम को चलाता है, ठीक है। सी कहता है it is implemented by M O E F C C, ठीक है, इसका फुल फॉर्म होता है ministry of environment forest and climate change, ठीक है। और डी कहता है there are 42 wetlands under Ramsar convention in India, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा option number 4 is correct, all of the above, ठीक है। यानी टोटल यहाँ पे जितना भी ऑप्शन दिया गया है सब सही है, ठीक है। सेंट्रली स्पॉन्सर स्कीम का मतलब होता है इसमें दोनों का जो है, अ, शेयर रहता है, सेंटर का और स्टेट का, ठीक है। इस स्कीम के अंदर जो, अ, गवर्नमेंट है, ठीक है, ये क्या करता है, अ, 70% सेंटर इसमें, अ, खर्च करेगा और 30% स्टेट करता है, ठीक है। और नॉर्थ ईस्ट जो स्टेट है उसके लिए क्या होता है, 90, ठीक है, 90 आपका 90% कौन करेगा, सेंटर करेगा और ओनली 10% नॉर्थ ईस्ट स्टेट करेगा, ठीक है। ये प्रोग्राम जो है, अ, जो रामसर साइट है, ये 1971 में शुरू हुआ था, ठीक है। ये ईरान का एक शहर है, ठीक है, रामसर साइट एक शहर है, वो-, वहीं पे एक संधि, अ, संधि पर हस्ताक्षर हुआ था, अ, वेटलैंड्स के संरक्षण में, ठीक है। तभी से इसको रामसर साइट कहा जाता है। इसके अंडर में, अ, दुनिया का बहुत सारा रामसर साइट। जो एन पी सी ए प्रोग्राम है, ठीक है, उसको लॉन्च किया गया था 2013 में, ठीक है। 2015 में दो चीज़ को मर्ज किया गया, ठीक है, national lakes conservation plan and national wetlands conservation plan को मर्ज किया गया 2015 में, ठीक है। तीन टाइप के स्कीम होते हैं, ठीक है। एक होता है सेंटर सेक्टर स्कीम, ठीक है, इसमें फुल्ली तौर पर, आ, सेंट्रल गवर्नमेंट खर्च करता है। एक होता है आपका सेंट्रली स्पॉन्सर स्कीम, इसमें होता है सेंटर प्लस स्टेट अपना जो है शेयर करता है, ठीक है, शेयर करके खर्च करता है। और एक होता है स्टेट लेवल स्कीम्स, इसमें क्या होता है फुल्ली फंडेड बाय स्टेट, इसमें सिर्फ और सिर्फ स्टेट फं-, अ, फंड करता है, ठीक है। Question number 2, the medical termination of pregnancy bill 2020 increase the termination from 20 weeks to dash.
Medical termination of pregnancy bill 2020 के द्वारा टर्मिनेशन को 20 सप्ताह से बढ़ाकर कितना किया गया? ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा option number D is correct, 24 weeks किया गया है। लेकिन क्या है इसमें आ, आपको दो जो मेडिकल प्रैक्टिशनर है उनसे सलाह लेना पड़ेगा, ठीक है, एक बार, ठीक है, 20 सप्ताह के अंदर लेना होगा, उसके बाद 24 सप्ताह के अंदर लेके आप इसको टर्मिनेट कर सकते हैं, एबॉर्शन कर सकते हैं, ठीक है। ये जो है बिल है जो एमटीपी था पहले, ठीक है, मेडिकल टर्मिनेशन बिल 1971, ठीक है, 1971 में अमेंड किया गया, ठीक है। पहले 20 सप्ताह था, इसको बढ़ाकर अब कर दिया गया 24 सप्ताह, ठीक है। पहले सिर्फ मैरिड वुमेन के लिए ही ये प्रोविज़न था, अभी अनमैरिड वुमेन के लिए भी कर दिया गया है प्रोविज़न, ठीक है। Question number three, recently seen in the news global risk report 2021 released by, हाल ही में न्यूज़ में रहा ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट 2021 किसके द्वारा जारी किया गया? ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, World Economic Forum, ठीक है। Question number four, recently seen in the news malathion is related to, हाल ही में न्यूज़ में रहा मेलाथियोन किससे संबंधित है? इसका आंसर हो जाएगा option number D is correct, that is insecticide, कीटनाशक है, ठीक है। भारत ने ईरान को 20,000 लीटर मेलाथियोन, ठीक है, कीटनाशक भेजा है, ठीक है। इसका काम क्या होता है, ये क्या चीज़ को कंट्रोल करता है इंसेक्टिसाइड, ठीक है, ये करता है आपका जो कंट्रोल मॉस्किटोज, ठीक है, इन इंसेक्ट वगैरह को ये कंट्रोल करता है, जो अटैक होता है फ्रूट पर या वेजिटेबल पर, उसको क्या करता है, ये कंट्रोल करता है।
Question number five, which of the following state started summer campaign, निम्न में से किस स्टेट में समर अभियान शुरू किया गया? ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, Jharkhand में शुरू किया गया। ठीक है, कुपोषण को दूर करने के लिए, कुपोषण से निपटने के लिए ये अभियान शुरू किया गया। ठीक है, इसका फुल फॉर्म जो होता है strategic action for alleviation of malnutrition anaemia reduction. ठीक है, ये 1000 दिनों का लक्ष्य रखा गया।
आज हम लोग डेली करंट अफेयर्स की 10 इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ को डिस्कस करेंगे। उससे पहले हम लोग टॉपिक को डिस्कस कर लेते हैं कि किस किस टॉपिक पर हम लोग एमसीक्यूज़ को डिस्कस करेंगे। ठीक है, पहला टॉपिक है new species Hypnea indica and Hypnea bullata, इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। ठीक है, Sixty six Filmfare award 2021 के बारे में डिस्कस करेंगे, अफ्रीकन फॉरेस्ट एलिफेंट्स के बारे में डिस्कस करेंगे, वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट 2021 के बारे में डिस्कस करेंगे, नेचर सफारी के बारे में डिस्कस करेंगे, investor education and protection fund authority mobile app के बारे में डिस्कस करेंगे, ट्वेंटी एट्थ हुनर हाट के बारे में डिस्कस करेंगे, वर्ल्ड थिएटर डे के बारे में डिस्कस करेंगे, सेवन शेड्यूल के बारे में ब्रीफली हम लोग डिस्कस करेंगे एंड लास्ट में हम लोग डिस्कस करेंगे ड्रामा फेस्टिवल के बारे में। ठीक है, तो चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन की तरफ। ठीक है, question number one, Hypnea indica was discovered from which of the following state? Hypnea indica किस राज्य से खोजा गया? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, Tamil Nadu से खोजा गया। ठीक है, ये क्या है? सीवीड है। सीवीड मतलब होता है खरपतवार, जो समुद्री खरपतवार होता है वो, ठीक है, सीवीड खोजा गया। और एक और खोजा गया, ठीक है, वो है हाइपनिया बुलोटा। ठीक है, हाइपनिया बुलोटा, ठीक है, इसे गुजरात से खोजा गया है। ठीक है, तो ये दोनों ध्यान में रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज है ये। ठीक है, इस पर क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ठीक है, number two, which of the following film won the best Filmfare award 2021? 2021 का बेस्ट फिल्म फेयर अवार्ड किस फिल्म को दिया गया? ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा option number B is correct, Thappad film को दिया गया है। ठीक है, ये सिक्सटी सिक्स्थ फिल्म फेयर अवार्ड है। ठीक है, जो 2020 के लिए दिया गया है। ठीक है, सात ट्रॉफी थप्पड़ फिल्म ने जीता और सिक्स ट्रॉफी गुलाबो सिताबो फिल्म ने जीता है। ठीक है, बेस्ट एक्टर की अगर बात करें तो इरफान खान को मरणोपरांत बेस्ट एक्टर की उपाधि दी गई। ठीक है, उनकी फिल्म अंग्रेजी मीडियम के लिए। ठीक है, best actor in leading role female की बात करें तो ता, तापसी पन्नू को दिया गया है। ठीक है, उनकी फिल्म थप्पड़ के लिए। ठीक है, उसके बाद बेस्ट एक्टर क्रिटिक्स पुरस्कार की बात करें तो अमिताभ बच्चन को दिया गया है गुलाबो सिताबो फिल्म के लिए। ठीक है, बेस्ट डायरेक्टर की बात करें तो ओम रावत को दिया गया है। ठीक है, उनकी film Tanhaji. Number three, African forest elephant is under which of the following category in IUCN red list?
question के लिए, ठीक है।
African forest elephant को आईयूसीएन के किस कैटेगरी में रखा गया है? ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, critically endangered में रखा गया है। ठीक है, Question number four, Jammu and Kashmir government organise drama festival in which place? Jammu and Kashmir सरकार ने हाल ही में ड्रामा फेस्टिवल कहाँ आयोजित किया? ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, Srinagar में आयोजित किया है। ठीक है, ये थिएटर को बढ़ावा देने के लिए, थिएटर रंगमंच को बढ़ावा देने के लिए, ठीक है, इस नाटक को मनाया जाता है, महोत्सव को मनाया जाता है। ठीक है, जम्मू एंड कश्मीर की कला, संस्कृति एंड भाषा अकेडमी द्वारा आयोजित किया गया। ठीक है, ये आपका जो है दो सप्ताह तक।
Question number five चला।
Which of the following has decided to open its first nature safari? किस राज्य ने अपनी पहली नेचर सफारी बनाने की घोषणा की? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, Bihar ने ऐसा किया है। ठीक है, इसे आम जनता के लिए समर्पित किया जाएगा। ठीक है, इसमें प्राकृतिक वातावरण में ग्लास स्काई वॉक सही कई गतिविधियां का आनंद लिया जाएगा। ठीक है, यह देश का पहला बहुचर्चित ग्लास स्काई वॉक होगा।
क्वेश्चन नंबर सिक्स, ठीक है।
Investor Education and Protection Fund Authority mobile app is launched by Investor Education and Protection Fund Authority mobile app किसके द्वारा लॉन्च किया गया? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, Ministry of Corporate Affairs के द्वारा लॉन्च किया गया है, एमसीए के द्वारा लॉन्च किया गया है। ठीक है, इसका एम क्या होगा? एम्स होगा achieving the goal of financial literacy, ठीक है, spreading investor awareness, education and protection among investors.
Question number seven,
In which of the following state has been organized 28 Hunar Haat? 28वें हुनर हाट का आयोजन किस राज्य में किया गया? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, ठीक है, गोवा में किया गया है। ठीक है, स्वदेशी कलाकारी एंड शिल्प के लिए एक प्लेटफॉर्म है। ठीक है, 26 मार्च से, ठीक है, 4 अप्रैल तक मनाया जाएगा। ठीक है, इसकी जो थीम है इस बार की वो है आपका vocal for local.
eight, world
Theatre day is celebrated in, World Theatre Day कब सेलिब्रेट किया जाता है? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, 27 मार्च को सेलिब्रेट किया जाता है। ठीक है, स्टार्ट जो हुआ था ये इंटरनेशनल थिएटर इंस्टीट्यूट के द्वारा स्टार्ट किया गया था। ठीक है, कितना में? उन्नीस सौ बासठ में स्टार्ट किया गया था। इनकी जो थीम है, ठीक है, theatre and a culture of peace, ठीक है। Question number nine, health comes under which of the following list? Health किस सूची के अंदर आता है? इसका आंसर हो जाएगा option number C is correct, state list के अंदर आता है। हमारी जो सेवेंथ शेड्यूल है उसमें तीन प्रकार के सूची हैं, ठीक है। एक है यूनियन लिस्ट, ठीक है, state list and concurrent list. Union list में कानून यूनियन गवर्नमेंट बनाएगी यानी सेंट्रल गवर्नमेंट बनाएगी, और जो स्टेट लिस्ट है उस पर जितने भी सब्जेक्ट है उस पर कानून स्टेट गवर्नमेंट बनाती है, और जो कंकरेंट लिस्ट है इसमें दोनों मिलकर बनाते हैं, ठीक है। तो इस शॉर्ट में आप इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा।
क्वेश्चन नंबर टेन।
World development report 2021 is released by which of the following? World development report 2021 किसके द्वारा जारी किया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, World Bank के द्वारा जारी किया जाता है।
This is M Rohi. आज हम लोग डेली करंट अफेयर्स के फाइव इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम लोग टॉपिक को डिस्कस कर लेते हैं। आज का पहला टॉपिक होगा CJI, chief justice of India के बारे में डिस्कस करेंगे। अभी अभी न्यूज़ में रहा है। NPNT no permission no take off के बारे में डिस्कस करेंगे, क्या है ये, इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। Tropical cyclone in Bay of Bengal के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। उसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे dam lake wild life sanctuary के बारे में। उसके बाद लास्ट में हम लोग डिस्कस करेंगे the heart of Asia summit के बारे में, ठीक है। तो चलिए हम लोग डिस्कस करते हैं। Question number one, which of the following statements is are correct about CJI? निम्नलिखित कथनों में से कौन-कौन से कथन भारत के मुख्य न्यायाधीश के लिए सही है? ठीक है, option number A, he और she is appointed by president, ठीक है। Next, the chief justice of India also decides the number of जजेस that will hear a case, ठीक है। Three, his और her tenure six years and age sixty five years, ठीक है। तीनों में से वन करेक्ट है, ठीक है। यानी सीजेआई को अपॉइंट कौन करता है? प्रेसिडेंट के द्वारा किया जाता है, ठीक है। The chief justice of India also decide the number of जजेस that will hear a case, मतलब कितने जज का बेंच होगा वो डिसाइड कौन करता है? वो भी डिसाइड सीजेआई करता है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया करता है। अब यहाँ पे थर्ड ऑप्शन को हम लोग देखें,
कह रहा है ही his और her tenure six year and age sixty five years, ठीक है। एज सही है, सिक्सटी फाइव ईयर एज तक होता है, लेकिन इनका जो टेन्योर होता है, ठीक है, इनका टेन्योर क्या होता है, फिक्स नहीं होता है, ठीक है। Tenure not fix, not fix, ठीक है, टेन्योर फिक्स नहीं होता है, ठीक है। और इस, इनका एज जो होता है वो होता है आपका सिक्सटी फाइव ईयर, ठीक है, ये सही है। और ये रिज़ाइन किनको देते हैं, ये रिज़ाइन प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को देते हैं, ठीक है।
सो, इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, one और टू करेक्ट है, ठीक है।
Question number two, N P N T compliance is related to. N P N T compliance किससे संबंधित है? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, drone से संबंधित है, ठीक है। इसका जो फुल फॉर्म है वो है no permission no take off. मतलब ये जो है अगर कोई ऑपरेटर है, ठीक है, operators need to request permission to fly via mobile app, ठीक है, विदाउट परमिशन ये फ्लाई नहीं कर सकता है, नहीं उड़ सकता है, ठीक है। यानी ऐप के द्वारा इसको, अ, परमिशन दिया जाएगा तभी ये फ्लाई कर सकता है, ठीक है। मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के द्वारा, ठीक है, इसको जो है लॉन्च किया गया। और जो कंपनी से जो, अ, बनाई है वो कंपनी है, ठीक है, आपका Asteria aerospace.
Number three, among
Among the following statements which state has relatively suffered the maximum impact of tropical cyclones in the Bay of Bengal? निम्न में से कौन सा राज्य बंगाल के खाड़ी के ट्रॉपिकल साइक्लोन से सबसे ज़्यादा प्रभावित हुआ है? ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, Orissa सबसे ज़्यादा प्रभावित हुआ है, ठीक है। यहाँ पे लगभग दो सालों से बहुत ज़्यादा जो है, अ, ट्रॉपिकल साइक्लोन्स आया है, ठीक है, जैसे आप हुदहुद हो गया, ठीक है, अ, आपका जो तितली हो गया, बुलबुल हो गया, फानी हो गया, अम्फान हो गया, ठीक है, ये बहुत ज़्यादा डैमेज किया है उड़ीसा को, ठीक है। लगभग यहाँ की जो प्रॉपर्टी है, न्यूज़ में आया था कि लगभग इकतीस हज़ार नौ सौ पैंतालीस करोड़ जो है यहाँ प्रॉपर्टी डैमेज हुआ है, ठीक है।
Question number four.
Pong Dam Lake wildlife sanctuary is located. Pong Dam Lake wildlife sanctuary कहाँ स्थित है? इसका आंसर हो जाएगा option number C is correct, that is Himachal Pradesh में स्थित है, ठीक है। अभी ये न्यूज़ में क्यों रहा, 27 जो माइग्रेटीज बर्ड्स हैं, ठीक है, हैव बीन फाउंड डेड, यहाँ पे मृत पाए गए हैं, इसीलिए ये न्यूज़ में थे। क्यों मरा है, इनका जो कारण बताया गया है वो आपका इन्फ्लुएंजा, ठीक है, आपका एच फाइव एन वन या H five N eight.
Question number five eight के द्वारा।
Ninth ministerial conference the heart of Asia summit took place. नौवीं मंत्री स्तरीय summit the heart of Asia कहाँ आयोजित किया गया? इसका आंसर हो जाएगा option number D is correct, Dushanbe. ठीक है, ताजिकिस्तान की जो है कैपिटल है। यहाँ पे आपका जो 30 मार्च 2021 को आयोजित किया गया। ठीक है, यानी 30 मार्च को आज ही के दिन से आयोजित किया गया है। ठीक है, जो काबुल है, काबुल अफगानिस्तान का कैपिटल है। ठीक है, ताशकंद आपका उज्बेकिस्तान का कैपिटल है और अशखाबाद आपका जो है तुर्कमेनिस्तान का कैपिटल है। ठीक है, ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा। इसमें एस जयशंकर ने, ठीक है, इसमें पार्टिसिपेट किए थे। हमारे जो विदेश मंत्री हैं एस जयशंकर, उन्होंने इसमें participate किए थे।
This is Amrohi. आज हम लोग डेली करंट अफेयर्स के फाइव इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को डिस्कस करेंगे। उससे पहले हम लोग टॉपिक को डिस्कस कर लेते हैं कि किस किस टॉपिक पर हम लोग एमसीक्यूज को डिस्कस करेंगे। ठीक है, आज का पहला टॉपिक है सरस्वती सम्मान 2020 किनको दिया गया इसके बारे में डिस्कस करेंगे। ग्लोबल विंड रिपोर्ट 2021 के बारे में डिस्कस करेंगे। Indian first AC railway terminal के बारे में डिस्कस करेंगे। इंडो कोरियन फ्रेंडशिप पार्क के बारे में डिस्कस करेंगे और लास्ट में हम लोग डिस्कस करेंगे महाराजा छत्रसाल कन्वेंशन सेंटर के बारे में। ठीक है, question number one, who among the following has Saraswati Samman been given for 2020? निम्न में से किनको 2020 के लिए सरस्वती सम्मान से सम्मानित किया जाएगा? इसका आंसर है option number A is correct, Sharan Kumar Limbale. ठीक है, ये महाराष्ट्र के हैं, इनका जन्म महाराष्ट्र में हुआ था 1956 में। ठीक है, एक मराठी कवि हैं। ठीक है, इनकी उपन्यास जो मराठी में लिखी गई है उपन्यास सनातन, ठीक है, सनातन, इनके लिए इनको 2020 का सरस्वती सम्मान दिया जाएगा। ये सम्मान किनके द्वारा दिया जाता है? तो के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा दिया जाता है। ठीक है, इसमें पंद्रह लाख रुपए कैश दिया जाता है। ठीक है, question number two, global wind report 2021 released by, global wind report किसके द्वारा जारी किया जाता है? इसका आंसर हो जाएगा option number B is correct, global wind energy council के द्वारा जारी किया जाता है। ठीक है, over the global wind industry through the latest market data के अनुसार जारी किया जाता है। ठीक है, 2020 के लिए जो आ, सबसे लार्जेस्ट विंड पावर मार्केट है वो है आपके
China and US, ठीक है, China and US the world two largest wind power market.
Indian first AC railway terminal is being open in which place? Bharat का पहला एसी रेलवे टर्मिनल कहाँ बनाया जा रहा है? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, Bengaluru में बनाया जा रहा है। ठीक है, ये पीएम मोदी के द्वारा इनॉग्रेट किया जाने वाला है। इस रेलवे टर्मिनल का नाम sir M Visvesvaraya railway terminal. Question number four, recently seen in the news Indo Korean friendship park inaugurated in which place? हाल ही में न्यूज़ में रहा इंडो कोरियन फ्रेंडशिप पार्क का उद्घाटन किस स्थान पर किया गया? इसका आंसर हो जाएगा option number A, New Delhi में किया गया।
Question number five,
Maharaja Chhatrasal convention centre has been inaugurated at. Maharaja Chhatrasal convention centre का उद्घाटन कहाँ किया गया? इसका आंसर हो जाएगा option number B is correct, Madhya Pradesh में किया गया। ठीक है,
आज हम लोग डेली करंट अफेयर्स के सिक्स इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को डिस्कस करेंगे। उससे पहले हम लोग टॉपिक को डिस्कस कर लेते हैं कि किस किस टॉपिक पर हम लोग एमसीक्यू को डिस्कस करेंगे। ठीक है, आज का पहला टॉपिक है द स्वेज कैनाल। ठीक है, करलापट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी पर डिस्कस करेंगे हम लोग। The first TV free UT of India. ठीक है, शिगमो फेस्टिवल के बारे में डिस्कस करेंगे। ब्यास अवार्ड के बारे में डिस्कस करेंगे कि किसको दिया गया। ठीक है, इसके बाद लास्ट में हम लोग डिस्कस करेंगे द जबरवान माउंटेन रेंज के बारे में। ठीक है, तो चलिए हम लोग डिस्कस करते हैं।
Question number one, the Suez Canal connects which of the following? निम्न में से स्वेज कनाल किसे आपस में जोड़ता है? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, that is the Mediterranean Sea and Red Sea को आपस में कनेक्ट करता है। ये अभी न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि इसमें शिपिंग हो रहा था। शिपिंग मतलब जो आ, बहुत बड़ा एक जहाज़ है, ठीक है, जो सामान को, गुड्स वगैरह को एक जगह से दूसरी जगह ले जाता है, वो बीच में जाके फंस गया। किसमें? जो स्वेज कैनाल है उसके बीच में जाके फंस गया। ना ही आ, एक तरफ से दूसरी जहाज़ जो है दूसरी तरफ जा सकता है, ठीक है, यानी ब्लॉक कर दिया हो बीच में, ठीक है, इस वजह से वो न्यूज़ में है। ठीक है, स्वेज कैनाल को ऑफिशियली ओपन अठारह सौ उनहत्तर में किया गया था। ठीक है, और इसको जब नेशनलाइज किया गया उन्नीस सौ छप्पन में। ठीक है,
ये जो है direct route between North Atlantic and Northern Indian Ocean via Mediterranean Sea and Red Sea, ठीक है। One of the world heavily used shipping lanes, ठीक है। Egypt depend heavily on revenue from the canal, ठीक है। सबसे पहले इनिशियल बात करें तो British and French control initially इसको, ठीक है, इसको इनिशियली कंट्रोल करते थे। Question number two, Karlapat wildlife sanctuary is located in. Karlapat wildlife sanctuary कहाँ स्थित है? इसका आंसर हो जाएगा option number D is correct, Orissa में स्थित है, ठीक है। यहाँ पे रिसेंटली सिक्स एलिफेंट्स डाइड, ठीक है, छः एलिफेंट यहाँ पे मृत पाए गए हैं, इस वजह से जो है ये न्यूज़ में है, ठीक है।
Question number three, which one of the following union territory has been declared as Indian first TB free? निम्न में से भारत का पहला कौन सा केंद्र शासित प्रदेश को टीबी फ्री घोषित किया गया? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, Lakshadweep को टीबी फ्री घोषित किया गया है और उसके साथ जम्मू कश्मीर के बड़गाम जिले को टीबी फ्री घोषित। Who among the following will be awarded Vyas Samman 2020?
किया गया है।
निम्न में से किनको 2020 का व्यास सम्मान से सम्मानित किया जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, Sharad Pagare को दिया जाएगा। ये एक हिंदी राइटर हैं, इनकी एक उपन्यास है, नॉवल है, उनके लिए इसको दिया गया है पाटलिपुत्र की सम्राज्ञी, ठीक है, पाटलिपुत्र की सम्राज्ञी, इस नोबेल के लिए उसको व्यास सम्मान से सम्मानित किया जाएगा 2020 का।
क्वेश्चन नंबर फाइव, ठीक है।
The Zabarwan mountain range is located near. Zabarwan mountain range किसके नज़दीक स्थित है? इसका आंसर हो जाएगा option number B is correct, Srinagar के नज़दीक स्थित है, ठीक है। ये जो है located between Pir Panjal range and Great Himalayan range के बीच स्थित है, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर Six,
In which of the following state Shigmo festival is celebrated? निम्न में से किस राज्य में शिगमो फेस्टिवल मनाया जाता है? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, Goa में मनाया जाता है। Hello and welcome to my channel, this is Amrohi. आज हम लोग डेली करंट अफेयर्स के सेवन इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को डिस्कस करेंगे। उससे पहले हम लोग टॉपिक को डिस्कस कर लेते हैं कि किस किस टॉपिक पर हम लोग एमसीक्यूज को डिस्कस करेंगे, ठीक है।
वर्ल्ड वाटर डे 2021 को डिस्कस करेंगे, ग्राम उजाला स्कीम के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। उसके बाद जल शक्ति अभियान कैच द रेन के बारे में डिस्कस करेंगे, बिहार दिवस के बारे में डिस्कस करेंगे, इंटरनेशनल डे ऑफ फॉरेस्ट में एक एमसीक्यू डिस्कस करेंगे, ठीक है, मोरिया ट्राइब के बारे में डिस्कस करेंगे, उसके बाद लास्ट में डिस्कस करेंगे एशियाज लार्जेस्ट टुलिप गार्डन के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग डिस्कस कर लेते हैं question number one, the theme of world water day 2021 is विश्व जल दिवस 2021 का थीम है, ठीक है। इसका आंसर हो जाएगा option number B is correct, that is valuing water, ठीक है। पूरी दुनिया में, ठीक है, 22 मार्च को इस दिवस को सेलिब्रेट किया जाता है लोगों में वाटर के प्रति अवेयरनेस फैलाने के लिए, ठीक है। लेकिन ऐसा कहा जा रहा है कि 2000, ठीक है, 25 तक पूरी दुनिया में, ठीक है, दुनिया की जो हाफ आबादी है वो वाटर क्राइसिस में जो है चले जाएँगे, ठीक है। इसलिए वाटर को बचाना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। 22 मार्च was declared a world water day and celebrated since 1993 से सेलिब्रेट इसे किया जाता है, ठीक है। Question number two, Ujala scheme launched by which of the following ministry? किस मिनिस्ट्री के द्वारा उजाला योजना शुरू किया गया, ठीक है। इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, power ministry, ठीक है। इसका एम क्या है? Providing for affordable L E D, L E Ds को प्रोवाइड करना इसका एम रहेगा, ठीक है, बहुत मिनिमम कॉस्ट पर, ठीक है। Customise programme for rural India, ठीक है, under high quality energy efficiency L E D bulbs, ठीक है, will be given for ten rupees, ठीक है। एक पीस जो बल्ब होगा उसको टेन रुपीज़ में प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक है। Question number three, PM Narendra Modi has launch Jal Shakti Abhiyan catch the rain. The theme of this Abhiyan is. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जल शक्ति अभियान कैच द रेन शुरू किया, इस अभियान का थीम है। इसका आंसर हो जाएगा option number A, catch the rain where it falls when it falls. बड़ा इंटरेस्टिंग आपका जो है थीम है, ठीक है। इसका एम क्या होगा, ठीक है, तो रेन वाटर हार्वेस्टिंग स्ट्रक्चर का निर्माण करना ताकि बारिश के जो पानी है, ठीक है, उसके भंडार को सुनिश्चित किया जा सके, ठीक है।
22 मार्च से 30 नवंबर तक इसे चलाया जाएगा, ठीक है। शहरी एवं ग्रामीण दोनों दोनों में चलाया जाएगा, ठीक है। वर्ल्ड वाटर डे के अवसर पर यह अभियान को the theme of Bihar day 2021 is Bihar Diwas 2021 का थीम है, ठीक है।
Question number four launch किया
इसका आंसर हो जाएगा option number B is correct, Jal Jeevan Hariyali, ठीक है। इसे हर साल 22 मार्च को मनाया जाता है, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर फाइव ठीक है।
International Day of Forest celebrated in which day? International Day of Forest कब सेलिब्रेट किया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number C is correct, 21 मार्च को सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। इसकी थीम थी इस बार की फॉरेस्ट रेस्टोरेशन, ठीक है, अ पाथ टू रिकवरी, ठीक है। यूएन महासभा ने यानी यूनाइटेड नेशन महासभा ने 2012 में, ठीक है, 21 मार्च को इंटरनेशनल डे ऑफ फॉरेस्ट को मनाने की घोषणा की थी, ठीक है, जंगलों के महत्व के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर सिक्स
The Muria tribes are native to which of the following state? किस राज्य का मूरिया जनजाति असल निवासी है? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, Chhattisgarh. Question number seven, Asia's largest tulip garden is located.
ठीक है।
Asia का लार्जेस्ट टुलिप गार्डन कहाँ स्थित है? इसका आंसर हो जाएगा option number A, Jammu and Kashmir के श्रीनगर में स्थित है, ठीक है। A bright colour flower shape like a cup, एक कप जैसा शेप होता है that grows in the spring, यानी बसंत ऋतु में, ठीक है, ये खिलने वाला क्या है, एक फ्लावर है, कप के जैसा इसका आकार होता है, चमकदार होता है, ठीक है। Hello and welcome to my channel, this is M Rahi. आज हम लोग डेली करंट अफेयर्स के 10 इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को डिस्कस करेंगे, ठीक है। सबसे पहले हम लोग टॉपिक पर डिस्कस कर लेते हैं कि किस किस टॉपिक पर हम लोग एमसीक्यूज को डिस्कस करेंगे, ठीक है। मैंने सबसे पहला जो एमसीक्यू बनाया है वो वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट पर बनाया है 2021, ठीक है। एक एमसीक्यू रहेगा अफ्रीकन चीता पर, ठीक है। रिमोट वैली कहाँ है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। पिच ब्लैक 2020 एक्सरसाइज के बारे में डिस्कस करेंगे। न्यू वैक्सीन के बारे में, ठीक है। प्राकृतिक के बारे में, इसको डेवलप किसने किया। C T B T O के बारे में डिस्कस करेंगे। मिनी काजीरंगा के बारे में डिस्कस करेंगे कि मिनी काजीरंगा किसे कहा जाता है। फर्स्ट यूटी 100% ऑर्गेनिक उसके बारे में डिस्कस करेंगे। और लास्ट में हम लोग डिस्कस करेंगे पोलर वॉर्टेक्स, ठीक है। पोलर वॉर्टेक्स क्या है उसके बारे में हम लोग डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। Question number one, which of the following is are wrongly matched regarding World Happiness Report 2021? निम्न में से कौन कौन सा कथन गलत है वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2021 के संबंध में? Statement number one, it is released by the United Nation Sustainable Development Solution Network.
Second, India got rank 139. Three, happiest and bottom country Finland and Afghanistan. मतलब कहा जा रहा है कि इस रिपोर्ट में सबसे जो खुशहाल देश है वो फिनलैंड है और सबसे जो वर्स्ट कंट्री है वो अफगानिस्तान है। स्टेटमेंट में कह रहा है, ये आपको डिसाइड करना है। Statement number four, India scored better than last year. ठीक है, तो इसमें आंसर हो जाएगा option number D is correct. ठीक है, यानी यहाँ ऑप्शन नंबर चार ही गलत है। ठीक है, according to World Happiness Report 2021, ठीक है, हम इंडिया को जो रैंक मिला है वो एक सौ उनचालीस मिला है। ठीक है, कितना कंट्री में? 149 कंट्री में। ठीक है, इतना में इंडिया को एक सौ उनचालीस रैंक मिला है। ठीक है, और सबसे जो हैप्पीएस्ट कंट्री है, ठीक है, वो है फिनलैंड। ठीक है, और सबसे जो वर्स्ट कंट्री है वो आपका अफगानिस्तान है। ठीक है, और 2020 के बनिस्बत हमारा जो देश इस बार स्कोर बेटर नहीं कर पाया है। ठीक है, इसलिए ये स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। ठीक है, कुछ हमारे नेबरिंग कंट्रीज़ के रैंक को देख लेते हैं। जो पाकिस्तान है उसको 105 मिला है। ठीक है, और जो चाइना है उसको चौरासी मिला है। ठीक है, फिर श्रीलंका की बात कर लें तो उसको एक सौ उनतीस मिला है। ठीक है, बांग्लादेश की बात करें तो उनको 101 मिला है। ठीक है, यानी जितने भी हमारे नेबरिंग कंट्री है सबका परफॉर्मेंस बेटर हुआ है। ठीक है, बेटर है हमसे। उसके बाद हम लोग देख लेते हैं जो यूएसए है उसका रैंक आपका नाइनटीन है। यूएसए का रैंक कितना है, नाइनटीन्थ है। ठीक है, ये जो वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट है ये जारी 2012 से किया जा रहा है, लॉन्च इसको किया गया था 2012 में। ठीक है, ये जो सर्वे करता है, ठीक है, कैसे करता है, कुछ वोटिंग के आधार पर भी करता है। वोटिंग जैसे कि आपका गैलप वर्ल्ड पोल के आधार पर होता है। किसी भी कंट्री के हैप्पीनेस को कैसे मेजर किया जाता है, ये तो बहुत टफ काम है। ठीक है, तो कुछ वोटिंग के आधार पर भी होता है और कुछ मेन पॉइंट रखा गया है, जैसे जीडीपी पर कैपिटा देखा जाता है, हेल्दी लाइफ एक्सपेक्टेंसी को देखा जाता है, ठीक है, उसके बाद सोशल सपोर्ट देखा जाता है, freedom to make life choice देखा जाता है, ठीक है, जेनरोसिटी देखा जाता है और करप्शन देखा जाता है। ठीक है, ये
सबको मिलाकर जो है एक एवरेज निकाला जाता है, उसके बाद किसी भी कंट्री को वर्ल्ड्स या हैप्पीएस्ट कंट्री घोषित किया जाता है यूनाइटेड नेशन के द्वारा। ठीक है। Question number 2, which of the following reason for closing of the hole over Arctic ozone layer? Arctic ozone layer के छिद्र बंद होने का क्या कारण है? ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct. Polar vortex के कारण जो छिद्र है आर्टिक ओजोन लेयर पर वो क्या हो रहा है, बंद हो रहा है। Question number 3, the first UT has declared 100% organic. किस केंद्र शासित प्रदेश ने सबसे पहले 100% जैविक घोषित किया? ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा option number D Lakshadweep. Question number 4, the headquarter of comprehensive nuclear test ban treaty organisation. Comprehensive nuclear test ban treaty organisation का हेडक्वार्टर कहाँ है? ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct.
Question number 5,
Vienna. The wildlife sanctuary which is known as mini Kaziranga. किस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को मिनी काजीरंगा कहा जाता है? ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, Pobitora. ठीक है, किसे कहा जाता है? पोबितोरा को। ठीक है, ये कहाँ पे है? असम में है। Question number 6, India conducts pitch black 2020 exercise with. India किस देश के साथ पिच ब्लैक 2020 एक्सरसाइज करता है? ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, Australia के साथ करता है।
seven. ठीक है।
प्रकृति डेवलप्ड बाय, प्रकृति किसके द्वारा विकसित किया गया? ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, यानी आईआईटी दिल्ली के द्वारा विकसित किया गया है। ठीक है, इसका काम क्या है, इसका जो फुल फॉर्म है वो बता देता हूँ, prediction and assessment of corona infection and transmission in India. ठीक है, question number 8, remote valley is located. Remote घाटी कहाँ स्थित है? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, Iceland में स्थित है। ठीक है, 800 साल के बाद इसमें इरप्शन देखा गया है, उद्गार देखा गया है। ठीक है, ये जो आइसलैंड का कैपिटल है रिकजाविक, उससे 32 किलोमीटर दूर है, अवे है। ठीक है, number 9, which of the following is are correctly matched.
Question
निम्न में से कौन कौन सा सही मिलन है? ठीक है, option number A Mukundra hills tiger reserve Rajasthan में है, Kuno national park Madhya Pradesh, Nauradehi wildlife sanctuary Rajasthan, 4 Shergarh wildlife sanctuary Madhya Pradesh. ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा option number C is correct, that is एक और दो करेक्टली मैच है, यानी मुकुंदरा हिल टाइगर रिजर्व राजस्थान में है और कुनो नेशनल पार्क आपका मध्य प्रदेश में है। लेकिन नौरादेही वाइल्ड लाइफ सेंचुरी राजस्थान में नहीं है, बल्कि कहाँ पे है, मध्य प्रदेश में। मैंने इसको इंटरचेंज कर दिया है, ठीक है। और ये आपका जो है राजस्थान में है आपका शेरगाह वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ठीक है। इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। इसी में जो है, जो अफ्रीकन चीता है, ठीक है, उसको लाया जा रहा है, उसको पाँच, पाँच जो नेशनल पार्क है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, उसमें रखा जाएगा। Question number ten, which of the following is are wrongly matched. निम्न में से कौन कौन सा गलत मिलन है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए कोवैक्सीन को भारत बायोटेक ने बनाया है, इधर वैक्सीन है इधर कंपनी है, ठीक है। B Covishield Serum Institute of India, ZyCoV D Zydus Cadila ने बनाया है, D V V one fifty four Bharat Biotech ने बनाया है, या नन ऑफ द अबव, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा आपका नॉन ऑफ द अबव, ठीक है। यहाँ पे आ, कोई भी गलत मैच नहीं है, सब करेक्टली मैच्ड है, ठीक है। ये टोटल जो यहाँ पे दिया गया है सब correctly match. Hello everyone and welcome to my channel, this is M Rohi. आज हम लोग डेली करंट अफेयर्स के फाइव इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को डिस्कस करेंगे। उससे पहले हम लोग टॉपिक को डिस्कस कर लेते हैं कि किस किस टॉपिक पर हम लोग एमसीक्यूज को डिस्कस करेंगे, ठीक है। आज का पहला टॉपिक होगा गांधी पीस प्राइज पर होगा, ठीक है। एल्सा डी इसके बारे में डिस्कस करेंगे, क्या है ये, ठीक है। विटसुन रीप के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। केन बेतवा लिंक प्रोजेक्ट के बारे में डिस्कस कर लेंगे और लास्ट में हम लोग डिस्कस करेंगे शहीद दिवस के बारे में, ठीक है। तो चलिए आज का पहला क्वेश्चन को हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। The government of India has announce 2019 and 2020 Gandhi peace prize to. हाल ही में भारत सरकार ने गांधी पीस प्राइज 2019 और 2020 किन्हें देने की घोषणा की, ठीक है। इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, ठीक है। 2019 का जो गांधी पीस प्राइज है वो दिया गया है ओमान के सुल्तान काबूस बिन सैद अल सैद को 2019 का दिया गया है, ठीक है। और 2020 का जो है पीस प्राइज दिया गया है बांग्लादेश के पूर्व राष्ट्रपति शेख मुजीबुर रहमान को, ठीक है। फादर ऑफ बांग्लादेश भी इसे कहा जाता है, ठीक है। ये पीस प्राइज़ के बारे में हम लोग थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। गांधी पीस प्राइज़ को जो है हर साल दिया जाता है, ठीक है। पिछले साल दिया नहीं गया था कोविड नाइन्टीन के कारण, ठीक है। इसे सब कब से जो है दिया जा रहा है, तो गांधी जी का जो है एक सौ पच्चीसवां जयंती, ठीक है, के दिन से इसे सेलिब्रेट किया जाता है 19, ठीक है, 95 से, ठीक है। Question number two, a space debris removal spacecraft ELSA D launched by. एक debris removal spacecraft ELSA D किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, Japan के द्वारा लॉन्च किया गया है। एल्सा डी का जो फुल फॉर्म है वो है end of life services by astroscale, ठीक है, demonstration. Question number three, Whitsun reef is located in. Whitsun reef कहाँ स्थित है? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, South China Sea में स्थित है, ठीक है। Question number four, recently seen in the news Ken Betwa link project is related to. हाल ही में न्यूज़ में रहा केन बेतवा लिंक प्रोजेक्ट किससे संबंधित है? इसका आंसर हो जाएगा option number C is correct, Madhya Pradesh and UP से रिलेटेड है, ठीक है। केन बेतवा जो दो रिवर है दोनों ही मध्य प्रदेश से निकलती है, ठीक है। ये दोनों रिवर यमुना की ट्रिब्यूटरी है, ठीक है, और केन रिवर से बेतवा रिवर में वाटर को पहुंचाया जाएगा, ठीक है। अभी ठीक है, अब 22 मार्च को, अ, यूपी और मध्य प्रदेश के बीच क्या हुआ, साइन हुआ है, ठीक है। Question number five, who among the following was not hanged in the twenty third March 1931? निम्न में से किनको 23 मार्च 1931 को फांसी नहीं दिया गया था? इसका आंसर हो जाएगा option number C is correct, that is Ashfaqulla Khan को नहीं दिया गया था, बल्कि यहाँ पे राजगुरु, सुखदेव सिंह एंड भगत सिंह को फांसी दिया गया था, ठीक है, 23 मार्च 1931 को। इस दिन को हम लोग शहीद दिवस के तौर पर मनाते हैं, ठीक है। उ-, उन लोगों की, अ, जो शहादत है उनको याद करने के लिए शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है, ठीक है। 1928 को साइमन कमीशन भारत आया था, इसमें 7 मेंबर थे, सातों के साथ अंग्रेज थे, ठीक है। इसी वजह से इसका बहुत ज़्यादा विरोध हो रहा था। उसमें लाला लाजपत रॉय, उम, गो बैक का नारा लगा रहे थे, ठीक है, और पुरजोर तरीके से विरोध कर रहे थे। उसी में जो जेम्स स्कॉट थे उन्होंने लाठी चार्ज का आदेश दे दिया, उसमें लाला लाजपत रॉय घायल हो गए, ठीक है, और कुछ दिन के बाद उनकी डेथ हो गई, ठीक है। भगत सिंह इसका बदला लेना चाहते थे और वो जेम्स स्कॉट को मारना चाहते थे, लेकिन गलती से जो है जॉन, अ, सॉन्डर को मार दिया था, असैसिनेट कर दिया था, जिस वजह से उनको जो है, अ, फांसी दिया गया था। And welcome to my channel, this is M Rahi. आज हम लोग डेली करंट अफेयर्स के 5 इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को डिस्कस करेंगे। उससे पहले हम लोग टॉपिक को डिस्कस कर लेते हैं कि किस किस टॉपिक पर हम लोग एमसीक्यू को डिस्कस करेंगे, ठीक है। आज का पहला टॉपिक है ग्रेटर वन हॉर्न राइनो, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। द वर्ल्ड टीबी डे के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। मेरी सुरक्षा मेरा मास्क के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। बनाना फेस्टिवल के बारे में हम लोग डिस्कस कर लेंगे और लास्ट में हम लोग डिस्कस करेंगे हैच फ्रीडम पाइनएप्पल कैंपेन के बारे में हम लोग डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग आज डिस्कस करते हैं। Question number one, greater one horn rhino is under IUCN red list in. Greater one horn rhino IUCN red list में किस कैटेगरी में है? इसका आंसर हो जाएगा option number A, vulnerable category में है, ठीक है। अगर साइट की बात करें, ठीक है, C I T E S CITES की बात करें, ठीक है, convention on international trade in endangered species of wild fauna and flora की बात करें तो इसमें अपेंडिक्स वन में से रखा गया है, ठीक है। और अगर हमारे देश में अगर बात करें, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 की बात करें, ठीक है, 1972 की बात करें तो इसमें इसे रखा गया है, शेड्यूल वन में इसे रखा गया है, ठीक है। ये पांच प्रकार के होते हैं, ग्रेटर वन हॉर्न राइनो, ठीक है, जो सबसे बड़ा होता है, ब्लैक राइनो जो सबसे स्मॉलर होता है, वाइट राइनो, ठीक है, जावा राइनो, उसके बाद होता है Sumatra rhino. Recently extinct in Malaysia, जो सुमात्रा राइनो है ये मलेशिया में एक्सटिंक्ट हो चुका है, ठीक है, इसीलिए बहुत ये न्यूज़ में रहा। Question number two, the theme of world TB day is. World TB day का थीम क्या है? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, ठीक है। 24 मार्च को, ठीक है, टीबी डे सेलिब्रेट किया गया, वर्ल्ड टीबी डे, ठीक है। जो एसडीजी है, संयुक्त राष्ट्र के सतत विकास लक्ष्य में इसे 2030 तक समाप्त करने की बात कही गई है। अगर इंडिया की बात करें तो इंडिया में इसे 2025 तक समाप्त करने की बात कही गई है, ठीक है। ये जो बीमारी होता है ये फेफड़े को इफेक्ट करता है, ठीक है, और ये बैक्टीरिया से होता है, ठीक है। बैक्टीरिया का नाम है माइकोबैक्टीरियम, ठीक है, ट्यूबरक्लोसिस, ठीक है, इस बैक्टीरिया से टीबी होता है। मेरी सुरक्षा मेरा मास्क कैंपेन लॉन्च्ड बाय, मेरी सुरक्षा मेरा मास्क किस राज्य ने लॉन्च किया? इसका आंसर हो जाएगा option number B is correct, Madhya Pradesh ने लॉन्च किया है, ठीक है। कोरोना के प्रति जागरूकता अभियान है ये, ठीक है। और जो मध्य प्रदेश के सीएम है शिवराज चौहान, उन्होंने एक नारा दिया, ठीक है, मेरी होली मेरा घर, ठीक है। यानी अगर आपको होली मनाना है तो आप घर में ही मनाएं। ये where is banana festival organising, banana festival कहाँ आयोजित किया जा रहा है?
Question number four उन्होंने नारा।
इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct. Uttar Pradesh में बनाना फेस्टिवल आयोजित किया जा रहा है। 22 मार्च से 25 मार्च तक जो है इसे सेलिब्रेट किया जाएगा, ठीक है। Question number five, recently seen in the news hatch freedom pineapple campaign is related to. हाल ही में न्यूज़ में रहा हैच पाइनएप्पल अभियान किससे संबंधित है? इसका आंसर हो जाएगा option number B is correct, China Taiwan से संबंधित है, ठीक है। चाइना ने क्या किया है, अभी इंपोर्ट को बैन कर दिया है, ठीक है। जो पाइनएप्पल, अ, ताइवान से लाते थे उसे बैन कर दिया है, इंपोर्ट को वो बंद कर दिया है, इसलिए ये न्यूज़ में है, ठीक है। तो दोस्तों अगर आपको इससे थोड़ा सा भी बेनिफिट होता है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। Thanks for watching and welcome to my channel. This is M Rohi. आज हम लोग डेली करंट अफेयर्स के सेवन इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ को डिस्कस करेंगे। उससे पहले हम लोग टॉपिक को डिस्कस कर लेते हैं कि किस किस टॉपिक पर हम लोग एमसीक्यू को डिस्कस करेंगे, ठीक है। पहला टॉपिक होगा लोकपाल के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। फिर हम लोग डिस्कस करेंगे the Pakal Dul hydro electric project के बारे में डिस्कस करेंगे। फिर डिस्कस करेंगे अपॉर्चुनिटी इंडेक्स 2021 के बारे में डिस्कस करेंगे। देन हम लोग डिस्कस करेंगे महाराष्ट्र भूषण अवार्ड के बारे में डिस्कस करेंगे। फिर हम लोग डिस्कस करेंगे the double mutant corona virus variant के बारे में डिस्कस करेंगे। फिर डिस्कस करेंगे मिसकैरेज बिरीवमेंट लीव लॉ के बारे में डिस्कस करेंगे। उसके बाद लास्ट में हम लोग डिस्कस करेंगे पलाऊ के बारे में, ठीक है। तो चलिए आज का पहला क्वेश्चन हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। Which of the following statement is are true about Lokpal. निम्न में से लोकपाल के बारे में कौन कौन सा कथन सही है, ठीक है। Option number A, the term of Lokpal chairman and members five years and age seventy years, ठीक है। यानी जो टर्म होता है वो पाँच साल का होता है और अगर उसका एज सेवेंटी ईयर हो जाता है तब वो रिटायर हो जाते हैं, ठीक है। उसके बाद बी कहता है it is a statutory body, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा बोथ, सी इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। स्टैट्यूटरी बॉडी का मतलब होता है ये किसी कानून, ठीक है, एक्ट के द्वारा बनाया गया है, ये कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन नहीं है, ठीक है।
Question number two, opportunity index 2021 released by. Opportunity index 2021 किसके द्वारा जारी किया जाता है? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, LinkedIn के द्वारा जारी किया जाता है। ठीक है, कहा गया है कि 85% जो इंडियन वर्किंग वुमेन है वो जो है अपॉर्चुनिटी से जो है मिस आउट हो गया है। ठीक है, ये किस लिए हुआ है? ये आपका हुआ है जेंडर, उम, कंपैरिजन के वजह से। ठीक है, question number three, recently seen in the news the Pakal Dul, यहाँ पे डूल हो जाएगा, hydro electric project is proposed on which of the following river. हाल ही में न्यूज़ में रहा पकाल डूल हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट किस नदी पर प्रस्तावित किया गया? ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, Chenab नदी पर किया गया है। ठीक है, ये 1000 मेगावाट का होगा। ठीक है, ये जो जम्मू एंड कश्मीर का जो डिस्ट्रिक्ट है, अ, किश्तवाड़, वहाँ पे किया जाएगा।
Question number four, ठीक है।
Where did the double mutant corona virus variant found? Double mutant corona virus variant कहाँ पाया गया? ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा इंडिया में रिसेंटली पाया गया है इसका सिम्टम। ठीक है, और ये अलोंग विद, ठीक है, यूनाइटेड किंगडम में पाया गया था। ठीक है, ब्राज़ील और साउथ अफ्रीका में भी पाया जाता है।
Question number five, Palau is located in which of the following ocean? Palau निम्न में से किस महासागर में स्थित है? इसका आंसर हो जाएगा option number B is correct, Pacific Ocean में लोकेटेड है। ठीक है, ये एक कोरल एंड वॉल्केनिक आइलैंड है जो पैसिफिक ओशन में स्थित है।
Question number six, who among the following will be given Maharashtra Bhushan award 2020? निम्न में से किनको महाराष्ट्र भूषण अवार्ड 2020 दिया जाएगा? ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, Asha Bhosle को दिया जाएगा। ठीक है, ये प्रसिद्ध गायिका है। ठीक है, महाराष्ट्र का सर्वोच्च सम्मान है ये। ठीक है, और शुरू कब हुआ था? 1996 में शुरू हुआ था। ठीक है, तब से ये award.
क्वेश्चन नंबर सेवन दिया जाता है।
Which of the following country became the second country in the world to implement the miscarriage bereavement leave law? निम्न में से गर्भपात शोक अवकाश कानून लागू करने वाला दुनिया का दूसरा देश कौन बना? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct. पहला देश इंडिया को माना जाता है। ठीक है, और दूसरा देश जो बना वो न्यूजीलैंड बना है। इसमें क्या होता है, 3 दिन का जो है पेड लीव दिया जाता है, पेड लीव दिया जाता है। ठीक है, और ये जो है जैसे कि आपका मृत्यु के वजह से घर में ठीक है, शोक वगैरह हो रहा है तो उसके लिए तीन दिन
This is M Rohi. आज हम लोग डेली करंट अफेयर्स के सिक्स इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को डिस्कस करेंगे। आज का पहला क्वेश्चन है, equine herpes virus E H V one recently seen in the news occurs in. हाल ही में न्यूज़ में रहा इक्वीन हर्पस वायरस वन किसमें फैलता है? ठीक है, option number A horse, B bat, C dog, D bird. ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct. ये हॉर्स टू हॉर्स फैलता है। ठीक है, अभी ये ह्यूमन में नहीं फैल रहा है। ठीक है, ये एक अच्छी बात है। ठीक है, लेकिन ये जो फैला हुआ है अभी यूरोप में, स्पेन, ठीक है, बेल्जियम, फ्रांस, ठीक है, जर्मनी, इटली, स्वीडन वगैरह में फैल रहा है। ठीक है, ये डिफरेंट टाइप के वायरस होते हैं। ठीक है, one two three and four. ठीक है, तो इसमें जो E H V, E H V one three and four ये हॉर्स को जो है इफ़ेक्ट करता है। ठीक है, बहुत ज़्यादा। ठीक है, डोमेस्टिक जो हॉर्स होता है वो बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट करता है। Question number two, Bihar first expressway will be build from. Bihar में कौन सा पहला एक्सप्रेस वे बनाया जाएगा? ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा option number B is correct. ठीक है, आमास जो औरंगाबाद में है, आमास टू दरभंगा एक्सप्रेस वे बनाया जाएगा। ठीक है, जिस जो उत्तरी बिहार को दक्षिण बिहार से जोड़ेगा।
क्वेश्चन नंबर थ्री,
ठीक है, olive ridley turtle I U C N status is. I U C N red list में अलाइव छूट गया यहाँ पे। ठीक है, रेडली टर्टल को रखा गया है। Option number A endanger, B critically endanger, C vulnerable, D least concern. ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा option number C is correct. ठीक है, इसको जो है वार्म वाटर में पाया जाता है और ये इंडियन ओशन और पैसिफिक ओशन में पाया जाता है। ठीक है, question number four, joint army exercise Dustlik two started between India and dash. Joint army exercise Dustlik two India और डैश के साथ शुरू हुआ था। ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा option number C is correct, Uzbekistan. ठीक है, इसका जो पहला संस्करण शुरू हुआ था वो 2019 में शुरू हुआ था, वो ताशकंद में हुआ था। ठीक है, उज्बेकिस्तान के कैप-, कैपिटल ताशकंद में। ठीक है,
और ये अभी इस बार जो हो रहा है भारत के उत्तराखंड के चौबटिया में शुरू हुआ है। Question number five, who has conferred the Global Energy and Environment Leadership Award by Cambridge Energy Research Associate यानी सेरा के द्वारा, ठीक है, कैम्ब्रिज एनर्जी रिसर्च एसोसिएट के द्वारा किन को Global Energy and Environment Leadership Award देने की घोषणा की गई, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, ये हो जाएगा पीएम नरेंद्र मोदी जी को दिया गया है, ठीक है। Question number six, the Beijing declaration seen in the news related to. Beijing घोषणा अभी न्यूज़ में रहा है, ये किससे रिलेटेड है, ठीक है। तो ऑप्शन ए हो जाएगा आंसर, विमेंस एम्पावरमेंट, ठीक है। ये women empowerment plus gender equality को बढ़ावा देता है, ठीक है। इसका आंसर क्या हो जाएगा, आंसर ए, ठीक है, विमेंस एम्पावरमेंट, ठीक है। Hello and welcome to my channel, this is Amrohi. आज हम लोग दिल्ली बजट के बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम लोग दो इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद कितना का बजट आया, किसमें कितना खर्च किया जाएगा, उसके बारे में हम लोग ब्रीफली डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो आज का पहला क्वेश्चन है, Finance Minister of Delhi Manish Sisodia presented 2021 to 2022 budget, he has named this budget, ठीक है। दिल्ली के फाइनेंस मिनिस्टर मनीष सिसोदिया ने 2021 टू 22 का बजट पेश किया और उन्होंने बजट का नाम दिया है, ठीक है। उन्होंने इस बार जो बजट का नाम दिया है उसका नाम ऑप्शन नंबर ए देशभक्ति बजट कहा है उन्होंने, ठीक है। Question number two, which of the following statements is are correct. निम्नलिखित में से कौन कौन सा स्टेटमेंट सही है? Statement number A, the Mahila Mohalla clinics will be open which will function only for female. B, education gets 23.74% of the total budget, ठीक है। C, first Sainik school will be established in Delhi. D, in higher education plans to introduce New Delhi Law University and Teachers University. E, Deshbhakti project will be launched, ठीक है। तो इसमें से टोटल, अ, का टोटल स्टेटमेंट सही है, दैट मीन्स आपका ऑल ऑफ द एबव हो जाएगा आंसर, ठीक है। तो लास्ट में हम लोग दिल्ली के बजट के बारे में ब्रीफली डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। दिल्ली बजट 2021 टू 2022, ठीक है। फाइनेंस मिनिस्टर कौन है? मनीष सिसोदिया है, ठीक है। टोटल बजट इस बार जो पेश किया गया 69,000 करोड़ का किया गया है, ठीक है। Training and engaging yoga 25 crore खर्च किया जाएगा। फॉर 500 ट्राई कलर्स यानी तिरंगा के लिए 45 करोड़ रुपये खर्च किया जाएगा, ठीक है। डिफरेंट प्लेस में, स्कूल में, हाँ, स्कूल वगैरह में डिफरेंट प्लेस में पाँच सौ ट्राइकॉलर को फहराया जाएगा, ठीक है। उस पर इतना पैंतालीस करोड़ रुपया खर्च किया जाएगा। Two new school to encourage and health student to join the military, ठीक है। New Sainik school and a Delhi armed forces preparatory academy in Delhi, ठीक है। Currently five schools of excellence है, इसको हंड्रेड तक करने की बात कही गई है, ठीक है। एंड ट्वेंटी टू राजकीय प्रतिभा विकास विद्यालय है अभी दिल्ली में, ठीक है। 207 feet tall tricolour at Connaught Palace was installed, ठीक है। कनॉट प्लेस में आपको जो है 207 फीट का ट्राइकॉलर फहराया जाएगा, ठीक है। ट्राइकॉलर मीन्स तिरंगा फहराया जाएगा। Next, 10 crore each has been set aside to hold events commemorating Bhagat Singh and Baba Saheb Ambedkar, ठीक है। इतना रुपया उनमें खर्च किया जाएगा। टैक्स कलेक्शन फोर्टी थ्री थाउजेंड करोड़ होगा, ठीक है। दिस इज एमरोही। आज हम लोग डेली करंट अफेयर्स के सिक्स इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को डिस्कस करेंगे, ठीक है। आज का पहला क्वेश्चन है, the cabinet has approved a proposal to amend the Insurance Act 1938 to increase the permissible foreign direct investment FDI limit from 49% to dash. Insurance Act 1938 संशोधन के लिए कैबिनेट ने एक प्रपोजल को मंजूरी प्रदान किया ताकि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट लिमिट को उनचास परसेंट से डैश तक बढ़ाया जा सके, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा option number C is correct, चौहत्तर परसेंट तक बढ़ाने की बात कही गई थी। जब निर्मला सीतारमन जी ने बजट पेश की थे तो उस वक्त उन्होंने कहा था कि एफडीआई को बढ़ाकर चौहत्तर परसेंट कर दिया जाएगा, ठीक है। Question number two, after resignation of Uttarakhand CM Trivendra Singh Rawat who become the CM of Uttarakhand. Uttarakhand के सीएम त्रिवेंद्र सिंह रावत के इस्तीफे के बाद कौन उत्तराखंड का सीएम बना, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा option number D Tirath Singh. Trivendra Singh Rawat के इस्तीफे के बाद तीरथ सिंह को उत्तराखंड का सीएम का शपथ दिलाया गया है कल, ठीक है, वेंसडे। ये जो है बीजेपी के लोकसभा मेंबर थे, कहाँ से, गरवाट से, ठीक है।
Question number three, Disha bill is related to which state? Disha bill का संबंध किस राज्य से है? इसका आंसर हो जाएगा option number B, Andhra Pradesh. ठीक है, आंध्र प्रदेश के विधानमंडल से बिल पास हो गया। पास होने के बाद इसे गवर्नर के पास भेजा गया। तो गवर्नर जब तक पर साइन नहीं करेगा तो कोई एक्ट नहीं बनेगा। ठीक है, तो गवर्नर ने क्या किया, इस बिल को रिजर्व कर लिया। ठीक है, गवर्नर के पास राइट है आर्टिकल 201 के तहत किसी भी बिल को वो रिजर्व कर सकता है प्रेसिडेंट के लिए। ठीक है, तो उन्होंने इसको रिजर्व कर लिया। अभी प्रेसिडेंट के पास आया है, इसीलिए ये बिल न्यूज़ में है। ठीक है, इस बिल में क्या है, इस जो दिशा का फुल फॉर्म है वो है special courts for specified offence against women and children. ठीक है, इसका फुल फॉर्म हो गया। यानी अगर कोई भी शख्स रेप करता है या गैंग रेप करता है तो उसको डेथ पेनल्टी देना होगा और एकदम फ़ौरन इसका जो है फैसला होना चाहिए। ठीक है, बहुत जल्द इसका जो है फैसला होना चाहिए उसे डेथ पेनल्टी के लिए। ठीक है, question number four, recently seen in the news women will is launched by. हाल ही में न्यूज़ में रहा विमेन विल किसके द्वारा लॉन्च किया गया? ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, गूगल के द्वारा ये लॉन्च किया गया। Question number five, solid fuel ducted ramjet technology is. Solid fuel ducted ramjet technology है, इसका आंसर हो जाएगा option number A, air to air missile. ठीक है, डीआरडीओ के द्वारा ये डेवलप किया गया है। ठीक है, इंडिजीनियस आपका जो ये मिसाइल है, ठीक है, लॉन्ग रेंज का missile.
क्वेश्चन नंबर Six,
Miyawaki technique is related to, Miyawaki technique किससे संबंधित है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number C is correct, that is afforestation से related. Hello and welcome to my channel, this is M Rohi. आज हम लोग डेली करंट अफेयर्स के फाइव इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को डिस्कस करेंगे। आज का पहला क्वेश्चन है, which of the following countries are not related to Quad? निम्न में से कौन कौन सी कंट्री क्वाड से संबंधित नहीं है? ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा option number E is correct. ठीक है, यानी total US, Japan, Australia, India सब क्वाड से संबंधित हैं। इन यही चारों कंट्री मिलकर क्वाड की स्थापना की थी 1917 में। ठीक है, इनका काम क्या है, जो इंडो पैसिफिक रीजन है उसमें जो चाइना का एग्रेसिव बिहेवियर है उसको रोकना, उसको काउंटर करना। ठीक है, अभी अभी इसका जो है वर्चुअल यूएस का प्रेसिडेंट जो बाइडेन, जापान का पीएम योशिहिदे सुगा, ऑस्ट्रेलिया का पीएम स्कॉट मॉरिसन और भारत का प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बीच आज वर्चुअल मीटिंग हो रही है फ्राइडे को, ठीक है।
मीटिंग हो रही
क्वेश्चन नंबर टू, आज़ादी का अमृत महोत्सव लॉन्च्ड इन, आज़ादी का अमृत महोत्सव कहाँ शुरू किया गया? ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, गुजरात में, ठीक है। आज ही फ्राइडे को नरेंद्र मोदी के द्वारा आज़ादी का अमृत महोत्सव शुरू किया गया, ठीक है। तीन सौ छियासी किलोमीटर का ये डांडी मार्च होगा फ्रॉम साबरमती आश्रम टू डांडी, ठीक है। डांडी कहाँ पे है? आपका नवसारी डिस्ट्रिक्ट ऑफ साउथ गुजरात में, ठीक है। Question number three, world most powerful super computer is, most powerful super computer का नाम क्या है? इसका आंसर हो जाएगा option number B is correct, Fugaku, ठीक है। ये जापान का सुपर कंप्यूटर है जो वर्ल्ड का सबसे सुपर कंप्यूटर है, ठीक है, यानी दुनिया का सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर है।
ठीक है, Fugaku.
Question number four, where is Indian largest floating power plant is being made? India का सबसे बड़ा फ्लोटिंग पावर प्लांट कहाँ बनाया जा रहा है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, तेलंगाना में, ठीक है। हंड्रेड मेगावाट का ये पावर प्लांट है, ठीक है। किसके द्वारा बनाया जा रहा है? एनटीपीसी के द्वारा, नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन के द्वारा बनाया जा रहा है, ठीक है। Question number five, NISAR satellite mission is related to, NISAR satellite mission संबंधित है, इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, ठीक है। ये जॉइंट आपके नासा और इसरो के द्वारा बनाया जा रहा है, ठीक है। ये अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट है, 2022 में इसे लॉन्च किया जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, थैंक्स फॉर वॉचिंग। आज हम लोग डेली करंट अफेयर्स के फाइव इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को डिस्कस करेंगे। आज का पहला क्वेश्चन है, which of the following countries are not related to Quad? निम्न में से कौन कौन सी कंट्री क्वाड से संबंधित नहीं है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा option number E is correct, ठीक है। यानी total US, Japan, Australia, India सब क्वाड से संबंधित हैं। इन यही चारों कंट्री मिलकर क्वाड की स्थापना की थी 1917 में, ठीक है। इनका काम क्या है, जो इंडो पैसिफिक रीजन है उसमें जो चाइना का एग्रेसिव बिहेवियर है उसको रोकना, उसको काउंटर करना, ठीक है। अभी अभी इसका जो है वर्चुअल मीटिंग हो रही है। यूएस का प्रेसिडेंट जो बाइडेन, जापान का पीएम योशिहिदे सुगा, ऑस्ट्रेलिया का पीएम स्कॉट मॉरिसन और भारत का प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बीच आज वर्चुअल मीटिंग हो रही है फ्राइडे को, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर टू, आज़ादी का अमृत महोत्सव लॉन्च्ड इन, आज़ादी का अमृत महोत्सव कहाँ शुरू किया गया? ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, गुजरात में। ठीक है, आज ही फ्राइडे को नरेंद्र मोदी के द्वारा आज़ादी का अमृत महोत्सव शुरू किया गया। ठीक है, तीन सौ छियासी किलोमीटर का ये डांडी मार्च होगा फ्रॉम साबरमती आश्रम टू डांडी। ठीक है, डांडी कहाँ पे है? आपका नवसारी डिस्ट्रिक्ट ऑफ साउथ गुजरात में। ठीक है, question number three, world most powerful super computer is, most powerful super computer का नाम क्या है? इसका आंसर हो जाएगा option number B is correct, Fugaku. ठीक है, ये जापान का सुपर कंप्यूटर है जो वर्ल्ड का सबसे सुपर कंप्यूटर है। ठीक है, यानी दुनिया का सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर है। ठीक है, Fugaku.
Question number four.
Where is Indians largest floating power plant is being made? India का सबसे बड़ा फ्लोटिंग पावर प्लांट कहाँ बनाया जा रहा है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, तेलंगाना में। ठीक है, हंड्रेड मेगावाट का ये पावर प्लांट है। ठीक है, किसके द्वारा बनाया जा रहा है? एनटीपीसी के द्वारा, नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन के द्वारा बनाया जा रहा है। ठीक है, question number five, NISAR satellite mission is related to, NISAR satellite mission संबंधित है। इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct. ठीक है, ये जॉइंट आपके नासा और इसरो के द्वारा बनाया जा रहा है। ठीक है, ये अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट है, दो हज़ार बाईस में इसे लॉन्च किया जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, thanks for watching. आज हम लोग डेली करंट अफेयर्स के फाइव इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को डिस्कस करेंगे। आज का पहला क्वेश्चन है, who become the first Indian woman cricketer and second in internationally to complete ten thousand runs? दस हज़ार रन बनाने वाली भारत में प्रथम और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर द्वितीय स्थान प्राप्त करने वाली भारत की प्रथम महिला क्रिकेटर कौन बनी है? ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा option number C, Mithali Raj. ठीक है, इन्होंने दस हज़ार एक रन बनाई। ठीक है, और अभी जो वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाली जो वुमेन क्रिकेटर है वो इंग्लैंड की आपका जो है चार्लोटी। ठीक है, इंग्लैंड की, इन्होंने दस हज़ार दो सौ तिहत्तर रन बनाया है तीन सौ सोलह इनिंग्स में।
Question number two, the theme of twenty seventh Hunar Haat is, सत्ताईसवें हुनर हाट की थीम क्या है? ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, यानी वोकल फॉर लोकल। ठीक है, सत्ताईसवें हुनर हाट का आयोजन मध्य प्रदेश के भोपाल में हो रहा है। ठीक है, ये 12 मार्च से 21 मार्च तक चलेगा। ठीक है, question number three, recently seen in the news virus passport launched by, हाल ही में न्यूज़ में रहा वायरस पासपोर्ट किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, चाइना के द्वारा लॉन्च किया गया है। इसका काम क्या होगा? ठीक है, ये एक प्रकार का हेल्थ सर्टिफिकेट होगा, ठीक है, फॉर चाइनीज़ इंटरनेशनल ट्रैवलर्स के लिए। ठीक है, ये डिजिटल सर्टिफिकेट होगा। ठीक है, क्या-क्या शो करेगा? ठीक है, यूज़र का vaccination status and, uh, test, virus test वगैरह का एक, uh, डाटा, uh, प्रोवाइड करेगा। ठीक है, ओनली फॉर, uh, चाइनीज़ सिटीज़न के लिए। ठीक है, not mandatory.
Question number four.
How many followers of Mahatma Gandhi were there in Dandi March 1930? 1930 में गांधी जी के साथ डांडी मार्च पे जाने वाले सहयोगी कितने थे? ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, 78 थे। ठीक है, अभी ये न्यूज़ में इसलिए है कि महात्मा गांधी का जो, अ, डांडी मार्च था उसका 91 एनिवर्सरी पूरा हो चुका है। ठीक है, उसी के तर्ज पर जो है नरेंद्र मोदी जी ने आज़ादी का अमृत महोत्सव शुरू किया है। ठीक है, question number 5, right to vote is, मतदान का अधिकार है। ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा option number B is correct, constitutional right है। Today we will discuss about 5 important MCQs. First question, what is 2001 F032? 2001 F032 क्या है? ठीक है, ऑप्शन नंबर ए एस्टेरॉइड्स है, B planets, C comets, D star. तो इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, that is ये एक एस्टेरॉइड्स है। ठीक है, ये प्रिडिक्शन किया जा रहा है कि 21 मार्च को ये, आ, पृथ्वी के क्लोजली ये पासिंग करेगा। ठीक है, the largest asteroid passing by earth this year March 24। ठीक है, it is prediction that this asteroid passing close by the earth. ठीक है, question number 2, recently Sangay volcano seen in the news is related to which country? हाल ही में न्यूज़ में रहा सांगे ज्वालामुखी किस देश में स्थित है? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, Ecuador में। ठीक है,
रिसेंटली जो है इसमें उद्गार हुआ है, ठीक है, ये एक एक्टिव वॉल्केनो है, ठीक है, इसमें उद्गार हुआ है। ये जो है रिंग ऑफ फायर का हिस्सा है, ठीक है। इक्वाडोर में आपको आठ वॉल्केनोज मिलते हैं, ठीक है। Question number three, LUPEX is a joint lunar mission of. LUPEX किन दो देशों का संयुक्त लूनर मिशन है? इसका आंसर हो जाएगा option number A, ISRO and JAXA, ठीक है। इसरो भारत का एंड जैक्सा जापान का, ठीक है, दोनों का ये संयुक्त लूनर मिशन है, ठीक है। लुपेक्स का जो फुल फॉर्म होता है लूनर पोलर एक्सप्लोरेशन मिशन, ठीक है, लुपेक्स। इसका एम क्या है? Aims to send a lander and rover to the moons, ठीक है, साउथ पोल अराउंड 2024 तक भेजने की मिशन है, ठीक है।
Question number four,
Sea buckthorn is a, sea buckthorn क्या है? ऑप्शन नंबर ए प्लांट है, B aquatic animal, C asteroid, D fish. इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, ये एक प्लांट है, पौधा है, ठीक है। अभी हिमाचल प्रदेश का जो गवर्नमेंट है, ठीक है, डिसाइड किया है कि हम इसका प्लांटेशन करेंगे, रोपण करेंगे इन कोल्ड डेजर्ट एरिया में, ठीक है। सीएम जयराम रमेश ने अनाउंस किया है, ठीक है। ये प्लांट्स इंडिया के अदर स्टेट में भी पाया जाता है, जैसे हिमाचल प्रदेश, लद्दाख, उत्तराखंड, सिक्किम एंड अरुणाचल प्रदेश में पाया जाता है। इसका यूज़ क्या होता है, ठीक है, जैसे कि अब स्टमक प्रॉब्लम हो गया, ठीक है, उसका हार्ट प्रॉब्लम हो गया, स्किन प्रॉब्लम हो गया, इसका इलाज के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। सो इस पौधा का बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, ठीक है।
question number five, project 75 alpha related to which product? Project 75 alpha किस उत्पाद से संबंधित है? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, that is nuclear propulsion submarine. ये एक सबमरीन से रिलेटेड है। अभी अभी जो है आईएनएस करंज, ये जो सबमरीन है इसकी वजह से अभी ये न्यूज़ में रहा है, ठीक है। ये इंडियन नेवी का एक प्रोजेक्ट है, ठीक है, इंडियन नेवी का एक प्रोग्राम था, ठीक है। इसमें अदर सबमरीन्स भी है, जैसे आप कह सकते हैं आ, कलवेरी है, ठीक है, उसके बाद खानदेरी है और वेला है, वगीर है, वागशीर है, ठीक है, ये अदर सबमरीन्स।
Which is Amrohi. आज हम लोग डेली करंट अफेयर्स के सिक्स मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को डिस्कस करेंगे। आज का पहला क्वेश्चन है, नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल इज, राष्ट्रीय हरित अधिकरण है। Option A statutory body, B constitutional body, C non statutory body, D none of the above. इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct. Statutory body क्या होता है? जब पार्लियामेंट के द्वारा किसी एक्ट के अंदर किसी बॉडी को बनाया जाता है तो उसे हम लोग क्या कहते हैं? स्टैट्यूटरी बॉडी कहते हैं।
एटीन्थ अक्टूबर 2010 के अंदर इसे बनाया गया था। इसका काम क्या होता है? इसका काम होता है प्रोटेक्शन ऑफ एनवायरनमेंट, ठीक है, एनवायरनमेंट का प्रोटेक्शन करना। जैसे हमारे आर्टिकल 21 है फंडामेंटल राइट में, वो कहता है कि हेल्थ ऑफ एनवायरनमेंट, ठीक है। इस आर्टिकल से इंस्पायर होकर इस नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल को बनाया गया था, ठीक है, ताकि ये एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करें, ठीक है। अब कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी क्या होता है? यदि किसी बॉडी का मेंशन हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में किया गया हो तो उसे हम लोग कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी कहते हैं, ठीक है। जैसे आप कह सकते हैं बॉडी क्या होता है?
नॉन स्टैट्यूटरी इलेक्शन।
यह वह बॉडी है जो ना तो कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन है और ना ही पार्लियामेंट के द्वारा इसे स्टेब्लिश किया गया है, ठीक है, उसे हम लोग नॉन स्टैट्यूटरी बॉडी कहते हैं। Question number two, in which year sir C V Raman was awarded physics Nobel prize? किस वर्ष सर सी वी रमन को फिजिक्स के क्षेत्र में नोबेल प्राइज दिया गया था? Option A 1930, B 1928, C 1931, D 1927। इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, ठीक है। रमन स्कैटरिंग और रमन इफेक्ट के लिए इनको 1930 में नोबेल प्राइज दिया गया था।
Question number three.
National science day was celebrated for the first time in, किस वर्ष पहला राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया गया था? इसका आंसर हो जाएगा option number B is correct. हर साल भारत सरकार 28 फरवरी को नेशनल साइंस डे सेलिब्रेट करता है, ठीक है। Question number four, Galapagos island is in news part of which country? ठीक है, यानी गालापगोस द्वीप किस देश में है? ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, Ecuador.
Question number five, ठीक है।
Guru Ravidas was associated to which movement? Guru Ravidas किस आंदोलन से संबंधित थे? Option number A Bhakti movement, B Sufi movement, C both या D none of the above. इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct. अभी इनकी जयंती थी, इस वजह से ये न्यूज़ में रहे हैं। Question number six, which of the following vaccines is are wrongly matched? निम्न में से कौन कौन गलत मिलन है? Option A Covaxin Bharat Biotech, B Covishield Serum Institute of India,
C Sputnik five Russia, D CoronaVac China. इसका आंसर हो जाएगा option number four, that is none of the above. यहाँ पे जितना भी वैक्सीन है वो टोटल मैच है, ठीक है। कोवैक्सीन भारत बायोटेक का है, Covishield Serum Institute of India का है, स्पुतनिक फाइव रसिया का है, डी कोरोना वैक चाइना का है, ठीक है। यहाँ पे कहा गया है रॉन्गली मैच्ड है, तो यहाँ पे रॉन्गली मैच्ड एक भी नहीं है, इसका मतलब हो गया कि इसका आंसर हो जाएगा नॉन ऑफ the above, ठीक है। दोस्तों आज की क्लास में बस इतना ही। अगर आपको किसी भी तरह से फ़ायदा पहुंचता है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें and to my channel. This is Amrohi. आज हम लोग डेली करंट अफेयर्स के फाइव इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को डिस्कस करेंगे। आज का पहला क्वेश्चन है, which of the following statements is are correct. निम्नलिखित कथनों में कौन सा कथन सही है? Option A, Renuka wetland is the smallest Ramsar site of India. Two, Chilka lake was the first Indian wetland under Ramsar convention. ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, because यहाँ पे दोनों जो स्टेटमेंट दिया हुआ है दोनों सही है। यानी भारत का सबसे छोटा रामसर साइट अगर है, वेटलैंड है, तो वो है रेणुका वेटलैंड, ठीक है। ये आपका कहाँ पे है? हिमाचल प्रदेश में, ठीक है, हिमाचल प्रदेश में, ठीक। और Chilka lake was the first Indian wetland under Ramsar convention, ये आपका कहाँ पे है? उड़ीसा में, ठीक है। Question number two, Amazonia first satellite was developed by. Amazonia first satellite को किस देश ने तैयार किया है? Option A India, B China, C Brazil, D Japan. तो इसका आंसर हो जाएगा option number C is correct, ये ब्राज़ील के द्वारा तैयार किया गया है। यह एक कॉमर्शियल रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट है for the Brazil space research agency के द्वारा इसे तैयार किया गया है, ठीक है। ये एक प्रकार का जो एक्यूरेट रियल टाइम पोजीशन।
क्वेश्चन नंबर थ्री करेगा।
राष्ट्रीय संस्कृत महोत्सव 2021 टुक प्लेस एट। राष्ट्रीय संस्कृत महोत्सव किस स्थान पर आयोजित किया गया? Option number A Murshidabad, B Delhi, C Chennai, D Kolkata. इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct. Bengal के मुर्शिदाबाद में इस राष्ट्रीय महोत्सव को आयोजित किया गया, ठीक है। इसमें
जो है जैसे कि आपका हैंड क्राफ्ट्स, ठीक है, पेंटिंग, स्कल्पचर, ठीक है, इस सबको जो है प्रमोट करने के लिए, सपोर्ट करने के लिए इस महोत्सव को मनाया जाता है।
Question number
Four, which country become the first to get corona virus vaccine under COVAX programme? COVAX कार्यक्रम के तहत भारत के बाहर कोरोना वायरस वैक्सीन प्राप्त करने वाला पहला देश कौन बना? Option A Ghana, B Chad, C Nigeria, D Zambia. इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, Ghana. Africa का एक कंट्री है, ठीक है। भारत का जो कोविशील्ड वैक्सीन है जो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के द्वारा तैयार किया गया है, ठीक है, उसे प्राप्त करने वाला पहला देश कौन बना है? घाना, ठीक है। एस्ट्राजेनेका ऑक्सफोर्ड जो वैक्सीन है उसे ही भारत में अब, अ, कोविशील्ड वैक्सीन कहा जाता है, ठीक है। इसे प्राप्त करने वाला पहला देश कौन बना? अफ्रीका के country Ghana बना।
question number five.
The theme of national science day 2021 is, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2021 का थीम है। Option number A future of S T I, B women in science, C science for the people and the people for science, D none of the above. इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, that is future of science and technology and innovation, ठीक है। इसका फुल फॉर्म क्या हो जाएगा? Future of science and technology and innovation, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching. Hello and welcome to my channel, this is Amrohi. आज हम लोग डेली करंट अफेयर्स के 5 इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को डिस्कस करेंगे। आज का पहला क्वेश्चन है, Lok Sabha television and Rajya Sabha television has been merge into a single, its name is. Lok Sabha और राज्यसभा टीवी को मिलाकर एक सिंगल नाम रखा गया है, उसका नाम क्या है? Option number A Sansad television, B parliament television, C house television, D none of the above. इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, यानी संसद टेलीविज़न रखा गया है। लोकसभा और राज्यसभा जो टेलीविज़न था दोनों को मर्ज कर दिया गया, मिला दिया गया और उसका मिलाकर एक नाम रखा गया। क्या रखा गया है? संसद टेलीविज़न, ठीक है। Question number 2, national human right commission is a, राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग है। Option number A statutory body, B constitutional body, C non statutory body, D none of the above. इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, statutory body. अब स्टैट्यूटरी बॉडी क्या होता है?
जब कोई बॉडी को पार्लियामेंट के द्वारा एक्ट बनाकर बनाया जाता है तो उसे हम लोग स्टैट्यूटरी बॉडी कहते हैं। कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी का मतलब होता है कि अगर किसी बॉडी का मेंशन, ठीक है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में किया गया हो तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी कहते हैं। जैसे इलेक्शन कमीशन, फाइनेंस कमीशन, ठीक है, ये सब क्या हो गया, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी हो गया, ठीक है। और नॉन स्टैट्यूटरी बॉडी का मतलब होता है वह बॉडी ना तो इसे पार्लियामेंट के द्वारा बनाया गया है और ना ही कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन है, उसे हम लोग नॉन स्टैट्यूटरी बॉडी कहते हैं। Question number three, the headquarter of Asian Infrastructure Investment Bank is located. Asian Infrastructure Investment Bank का हेडक्वार्टर कहाँ स्थित है? Option number A Beijing, B Singapore, C Washington, D Manali. तो इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, Beijing में है, चाइना के, ठीक है। अभी अभी क्या हुआ, जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उन्होंने 304 मिलियन, ठीक है, साइन किया है किसके साथ, ए आई आई बी के साथ, यानी एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक के साथ, ठीक है, किसके लिए, for power transaction network in Assam, ठीक है।
Question number four.
Which state government passed State Employment of Local Candidates Act 2021 for 75% of quota in private sector for job seekers? किस राज्य सरकार ने State Employment Local Candidates Act 2021 को मंजूरी देकर 75% प्राइवेट सेक्टर में लोकल लोगों के लिए सुरक्षित किए हैं? ठीक है, ऑप्शन है Punjab, B Haryana, C Rajasthan, D UP. इसका आंसर हो जाएगा option number B is correct, ठीक है, इसका आंसर क्या होगा, बी हो जाएगा, ठीक है। इस एक्ट के जरिए हरियाणा का जो गवर्नमेंट है वो अपने लोकल लोगों के लिए, ठीक है, प्राइवेट सेक्टर में भी जॉब को जो है सुरक्षित कर दिया है ताकि वहाँ के लोगों को आसानी से जॉब मिल सके।
Question number five. ठीक है।
Sadhuru tea garden is located in, Sadhuru चाय बगान कहाँ स्थित है? Option number A Arunachal Pradesh, B Assam, C Meghalaya, D Nagaland. इसका आंसर हो जाएगा option number B is correct, ठीक है, यानी आसाम में। अभी अभी क्या हुआ था कि आ, प्रियंका वाड्रा आसाम गई थी, ठीक है, इस गार्डन में जाकर उन्होंने आ, चाय की पत्तियां कलेक्ट कर रही थी, इसलिए यहाँ पे क्या हुआ, न्यूज़ में आया है, ठीक है। तो कोई भी चीज़ जब न्यूज़ में आ जाता है तो वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये जो गार्डन है कहाँ पे है, आसाम के विश्वनाथ जगह में स्थित है, ठीक है।
तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। Thanks for hello and welcome to my channel, this is Emerohi. आज हम लोग डेली करंट अफेयर्स के फाइव इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को डिस्कस करेंगे। आज का पहला क्वेश्चन है, Washington based think tank Freedom House release its report India got rank. Washington think tank Freedom House ने अपनी रिपोर्ट जारी किया है, इसमें इंडिया को क्या रैंक मिला है? ठीक है, इसका ऑप्शन है option number A 88, B 83, C 85, D 90। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 88। ठीक है, पिछले साल इंडिया को 83 रैंक मिला था। ठीक है, इस साल 88 रैंक मिला है आउट ऑफ 211 कंट्री में। ठीक है, लेकिन अगर स्कोर की बात करें तो स्कोर ऐसे दिया जाता है जिसका 100 स्कोर होता है उसे मोस्ट फ्रीडम कंट्री कहा जाता है, मोस्ट फ्री कंट्री कहा जाता है। ठीक है, इस बार इंडिया को आंशिक रूप से स्वतंत्र घोषित किया गया है। ठीक है, इंडिया ने स्कोर किया है, ठीक है, स्कोर जो होता है जिसका 100 स्कोर आता है उसको मोस्ट फ्री घोषित किया जाता है। ठीक है, लेकिन इंडिया का जो स्कोर की अगर बात करेंगे तो इंडिया को इस बार 67 मिला है। ठीक है, और पिछले बार इनको मिला था 71। ठीक है, यानी इसका जो स्कोर घटा है और रैंक बढ़ गया है। Recently Himalayan serow has been seen in the Assam listed as dash on the IUCN red list. हाल ही में हिमालय सेरो असम में देखा गया, इसे IUCN की रेड लिस्ट में डैश में रखा गया है। Option number A vulnerable, B endanger, C critically endanger, D none of the above. इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct. ठीक है, इसे वल्नरेबल कैटेगरी में रखा गया है। ठीक है, इंडिया का जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है 1972, इसमें इसे रखा गया है एक में। ठीक है, Question number 3, which of the following only Indian city has been given status 2020 tree city of the world? निम्न में से किस भारतीय शहर को 2020 का tree city of the world घोषित किया गया है? Option number A Hyderabad, B Chennai, C Mumbai, D Bengaluru. इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, Hyderabad. ठीक है, वृक्षारोपण में बढ़ावा देने वाले शहर को tree city of the world घोषित किया जाता है। ठीक है, question number 4, world wild life day is celebrated in which day? World wild life day किस दिन सेलिब्रेट किया जाता है? ठीक है, ऑप्शन नंबर ए 4 मार्च, बी 3 मार्च, सी 1 मार्च, डी 2 मार्च। इसका आंसर हो जाएगा option number बी इज़ करेक्ट, तीन मार्च को सेलिब्रेट किया जाता है। इस दिन को सेलिब्रेट किया जाता है ताकि प्रमोट किया जा सके फॉरेस्ट को, फॉरेस्ट वाइल्ड लाइफ मैनेजमेंट को, ठीक है, प्रैक्टिस किया जा सके। इसका जो थीम था इस बार का वो था फॉरेस्ट एंड लाइवलीहुड। क्या था? Forest and livelihood. Question number five, at Delhi Haat Arts and Craft Fair celebrated which of the following union territories? Arts and crafts Mela celebrate किया गया दिल्ली हाट में या किस केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? इसका आंसर हो जाएगा option number B is correct, Ladakh में है, ठीक है। ये पेंटिंग वगैरह को बढ़ावा देने के लिए, ठीक है, ये मेला सेलिब्रेट किया जाता है। इनॉग्रेटेड बाय एलजी, जो आपका लेफ्टिनेंट गवर्नर है किसका, लद्दाख का, राधा कृष्ण माथुर ने इसे इनॉग्रेट किए थे, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। Hello and welcome to my channel, this is Amrohi. आज हम लोग डेली करंट अफेयर्स के सिक्स इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को डिस्कस करेंगे। आज का पहला क्वेश्चन है, which country is hosting the exercise desert flag six? Exercise desert flag six को किस कंट्री के द्वारा आयोजित किया जा रहा है? Option number A UAE, B India, C USA, D China. इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, UAE, United Arab Emirates, ठीक है। For the first time the Indian Air Force is participating in the exercise desert flag six, ठीक है, पहली बार इंडिया जो है इसमें पार्टिसिपेट किया है। Question number two, recently seen in the news Simlipal National Park is located. हाल ही में न्यूज़ में रहा सिमलीपाल नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? Option number A Orissa, B Madhya Pradesh, C UP, D Maharashtra. इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, ठीक है। इसमें अभी आग लग गई थी, इस वजह से जो है ये न्यूज़ में। Question number three, how many universities या institution got rank under top hundred university in the world in QS world university rankings? World university ranking में भारत के कितने यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूशन को
टॉप हंड्रेड में स्थान मिला है? ठीक है, ऑप्शन नंबर ए पंद्रह, बी बारह, सी आठ, डी दस। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। इस बार ट्वेल्व को स्थान मिला है। ठीक है, पिछले साल आपका एट यूनिवर्सिटी को मिला था। ठीक है, आईआईटी बॉम्बे को best engineering and technology category में रखा गया है। ठीक है, बेस्ट आईआईटी, आईआईटी बॉम्बे को बेस्ट इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी में। ठीक है, लेकिन अगर हम लोग बात करें आईआईटी मद्रास को, ठीक है, तो इसको थर्टी रैंक दिया गया है। ठीक है, for its petroleum engineering programme के लिए।
Question number four.
World hearing day is celebrated in which day? World hearing day कब सेलिब्रेट किया जाता है? ऑप्शन नंबर ए तीन मार्च, बी एक मार्च, सी दो मार्च, डी पाँच मार्च। इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct. ठीक है, तीन मार्च को world hearing day. Question number five, right to education become a fundamental rights by which constitutional amendment act?
Question मनाया जाता
किस संविधान संशोधन द्वारा मौलिक अधिकार में शिक्षा के अधिकार को जोड़ा गया था? ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा option number C is correct. Eighty sixth constitutional amendment act 2002। ठीक है, इसमें जो है सिक्स से चौदह साल के बच्चों को अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान दिया गया है। ठीक है, निःशुल्क।
Question
Number six, the headquarter of International Criminal Court is located. International Criminal Court का हेडक्वार्टर कहाँ है? Option number A the Hague, B London, C Madrid, D Paris. इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct. ठीक है, द हेग में इसका हेडक्वार्टर है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना। Hello and welcome to my channel, this is Amrohi. आज हम लोग डेली करंट अफेयर्स के सेवन इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को डिस्कस करेंगे। आज का पहला क्वेश्चन है, ease of living index is released by. Ease of living index किसके द्वारा जारी किया जाता है? Option number A NITI Aayog, B science and technology, C ministry of housing and urban affairs, D none of the above. इसका आंसर हो जाएगा option number C is correct, यानी M O H U A के द्वारा जारी किया जाता है। इसका जो पैरामीटर होता है स्टेट को रैंक देने का, जैसे सोशल है, एजुकेशन है, हेल्थ है, सिक्योरिटी है, इकोनॉमिक्स है, को देखने के बाद जो है वो एक रैंक जारी करता है।
Question number two, the theme of national safety day is, राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस का थीम क्या है? Option number A, cultivate and sustain a safety culture for building nation, B, enhance the health and safety performance by use of advance technology, C, सड़क सुरक्षा या रोड सेफ्टी, या नॉन ऑफ द अबव। तो इसका आंसर हो जाएगा option number C is correct, हो जाएगा आपका सड़क सुरक्षा। Question number three, the technology and innovation report 2021 is released by. Technology and innovation report 2021 किसके द्वारा जारी किया गया? Option number A World Bank, B U N C T A D, C I M F, D W H O. ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा option number B is correct. ठीक है, U N C T A D के द्वारा जारी किया गया है। ठीक है, इसका फुल फॉर्म हो जाएगा United Nation Conference on Trade and Development. ठीक है, इसका अगर आप कहेंगे कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ है तो, अ, U N C T A D का जो हेडक्वार्टर है वो जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। ठीक है, Question number four, which city got top rank in million plus category of ease of living index? Million plus category में ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स में टॉप शहर कौन सा रहा? Option number A Bengaluru, B Pune, C Ahmedabad, D Surat. इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, that is Bengaluru. ठीक है, इसे most liveable city of India घोषित किया गया है। ठीक है, अगर आप कहेंगे लेस देन वन मिलियन तो उसमें हो जाएगा Shimla top five.
Question number पर रहा है।
Which Central American country has become the first malaria free? Madhya America का कौन सा देश प्रथम मलेरिया फ्री बना? ठीक है, option number A Panama, B Nicaragua, C Costa Rica, D El Salvador. इसका आंसर हो जाएगा option number D is correct, El Salvador. ठीक है, 2017 के बाद अभी तक इसमें एक भी केस नहीं पाया गया है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन अगर तीन साल तक कोई भी इंडिजीनियस केस नहीं पाया जाता है अगर किसी कंट्री में, तो उसे एक सर्टिफिकेट प्रदान करता है कि उस देश में उस बीमारी का, अ, खात्मा हो गया है। ठीक है, तीन साल के बाद वो सर्टिफिकेट देता है। कौन देता है? तो आपको देता है डब्ल्यू एच ओ, ठीक है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, इसका जो हेडक्वार्टर है वो। Question number six, recently Mount Sinabung seen in the news is located.
Geneva में।
News में रहा माउंट सिनाबुंग कहाँ स्थित है? Option number A Indonesia, B Malaysia, C Cambodia, D Thailand. इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, Indonesia में ये लोकेशन।
Question
Number seven, Saras Ajeevika Mela is being celebrated in which state? Saras Ajeevika Mela किस राज्य में आयोजित किया जा रहा है? Option number A Uttar Pradesh, B Karnataka, C Madhya Pradesh, D Rajasthan. इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, Uttar Pradesh के नोएडा में इस मेला का आयोजन किया जा रहा है, ठीक है। 26 फरवरी से 14 मार्च तक सेलिब्रेट किया। Hello and welcome to my channel, this is Amrohi. आज हम लोग डेली करंट अफेयर्स के 5 इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को डिस्कस करेंगे। आज का पहला क्वेश्चन है, in which case Supreme Court said reservation quota should not be more than 50%। किस केस में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि रिजर्वेशन कोटा 50% से अधिक नहीं होना चाहिए? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct. 1992 में जजमेंट आया था कि रिजर्वेशन का जो कोटा है वो 50% से अधिक नहीं होना चाहिए, ठीक है। अभी महाराष्ट्र सरकार जो है मराठाज को, अ, रिजर्वेशन देना चाहता है जॉब में और एडमिशन में, ठीक है। तो इसलिए अभी सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई चल रही है 5, अ, जज बेंच के द्वारा, ठीक है। तो ये जो फैसला आया था, अ, 50% कोटा वाला फैसला, ये 9 जज, अ, कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के द्वारा सुनाया गया था, ठीक है। अगर आगे इसमें कोई चेंज करना है तो आपको इससे भी बड़ा बेंच के पास जाना पड़ेगा, यानी ये 9 बेंच है तो इससे ज़्यादा यानी 10 कम से कम होना चाहिए, तभी आप, अ, इसमें कोई चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी इसे लार्जर बेंच के पास भेजने के लिए कहा गया है, ठीक है। Question number 2, Maitri Setu will help trade and people to people movement between India and dash. Maitri Setu bridge India और डैश के साथ व्यापार और लोगों को एक जगह से दूसरी जगह जाने में सहायता प्रदान करेगी, ठीक है। तो option number A Nepal, B Bhutan, C Sri Lanka, D Bangladesh, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा option number D is correct, Bangladesh, ठीक है। बांग्लादेश के साथ एक, अ, question number 3, food waste index report 2021 released by.
bilateral
Food waste index report किसके द्वारा जारी किया जाता है? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, ठीक है, यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम, ठीक है, यानी U एन ई पी के द्वारा जारी किया जाता है। ठीक है, इसकी रिपोर्ट के अनुसार इकसठ परसेंट, ठीक है, लगभग घरों से जो है वेस्ट किया जाता है। Question number four, the theme of International Women's Day 2021 is, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस का थीम है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, women leadership achieving an equal future in a COVID nineteen world. ठीक है, ये आपका थीम था और इसका जो कैंपेनिंग थीम था वो था choose to challenge. Number five, Maitri Setu bridge on the dash river. Maitri Setu bridge किस नदी पर स्थित है? ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, Feni river पर स्थित है। ठीक है, यह नदी त्रिपुरा और बांग्लादेश के बीच बहती है। ठीक है,
Hope you enjoyed this video. For the latest video, like and subscribe my channel and don't forget to press the bell icon to stay updated.